जर्नलिज्म का मेन मोटिव क्या रह गया है?
जो अच्छे काम हो रहे हैं, जो सड़क बन रही है, वो काम नहीं है मीडिया का रिपोर्ट करना। राहुल गांधी एक अच्छे प्रधानमंत्री हैं कि बीजेपी मुस्लिमों से नफरत करती है। मंदिर बनवाने से बीजेपी का बहुत बड़ा एजेंडा था ये। अयोध्या की जनता ने हिंदुत्ववादी, राम मंदिर और इस तरह के एजेंडे को नकार दिया है। आठ हज़ार तो फिर भी सह ले आदमी, पंद्रह लाख कैसे? <laughs> एनटीए पेपर दूसरे के यहाँ पर दूसरे एजेंसी से प्रिंट करवाता है।
मणिपुर के ऊपर बात करना चाहेंगे।
जी। आप सोचिए कि दो, एक कुकी मैतई सामने सामने, उसके बाद असम राइफल्स की एक लेयर है कुकीज के बाद में, उसके बाद एक और लेयर है इंडियन आर्मी की, उसके बाद एक और लेयर है बीएसएफ की।
अच्छा।
इसके बावजूद फाइटिंग हो रही है। स्कूटी के ऊपर गमछा डालना पड़ा था हमें मणिपुर में, ताकि वहां से स्नाइपर हमें ये हिट ना कर सके। तो मणिपुर में वहां रात में औरतें जागती हैं। पहली जगह है मणिपुर जहां पर बीएसएफ को भी डर लगता है। सरकार के ऊपर से भरोसा है ही नहीं उनको, सरकार को कुछ मान ही नहीं रहे हो।
हेलो नमस्ते, मेरा नाम है मानवी और आप देख रहे हैं the social lite. और आज हम आज के इरा के जर्नलिज्म की बात करेंगे। आज मेरे साथ हैं RohitUpadhyay जी, जो कि जर्नलिस्ट हैं और उन्होंने काफ़ी मीडिया एजेंसीज़ के साथ काम किया और अभी वो अपना यूट्यूब चैनल रन कर रहे हैं। तो आज हम उनसे बात करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका आ, मुझे मौका देने के लिए, आप लोगों के, आपके ऑडियंस से इंटरेक्ट करने का।
सो, आपके हिसाब से सबसे पहले तो यही जानना चाहती हूँ, आजकल जो मीडिया का नैरेटिव बन गया है लोगों के दिमाग में इंडिया में, वो क्या है?
हम्म देखिए, अब दो तरह के जर्नलिज्म हैं हमारे देश में इस वक्त। आ, बड़ी मतलब ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन मीडिया भी एक तरह से बट गया है कि एक आप कह लीजिए कि जो सत्ता के साथ लोग हैं, दूसरे तरह के लोग हैं जो सत्ता के बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं।
हम्म।
और इसमें समस्या यही है कि लोगों के जो एक्सपेक्टेशन होती है वो होती है कि हम एक फ्री एंड फेयर जर्नलिज्म देखें, लेकिन जितने भी हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया हाउसेज हैं उन्होंने बार बार ऑडियंसेस को निराश किया है।
हम्म हम्म हम्म,
तो जो ऑडियंस है वो अब चला गया है सीधे सीधे जो इंडिपेंडेंट मीडिया हाउसेस हैं उनके पास में। लेकिन उसमें एक समस्या ये है कि आ, मतलब जो लोगों की एक्सपेक्टेशंस थी कि वो मीडिया फुलफिल करेगा, उसने नहीं किया। तो अब लोगों के जो अपने कंफर्मेशन बायसेस हैं, इसके बारे में और आ, बात करेंगे कि अगर कोई ये सोचता है कि लेट से कि राहुल गांधी एक अच्छे प्रधानमंत्री हैं, तो वो राहुल गांधी की अच्छाई के बारे में ही सुनना चाहता है।
बिल्कुल।
या फिर अगर कोई मानता है कि मोदी जी एक अच्छे प्रधानमंत्री हैं, तो वो मोदी जी की अच्छाई के बारे में ही सुनना चाहता है।
बिल्कुल।
जो उसकी आ, उनकी आ, मतलब जो उनकी आलोचना करता है मोदी जी की, वो उनको देखना पसंद नहीं करेगा और उनको सुनना नहीं पसंद करेगा। अब ऐसे में संकट सभी के लिए है कि ये जो ऑडियंस है नया, ये जो एक अपने कंफर्मेशन बायसेस के साथ में आ रहा है, उसको कैसे समझाया जाए कि चीज़ें इतनी ब्लैक एंड वाइट नहीं होती हैं।
बिल्कुल।
और बीच के रास्ते भी होते हैं, बहुत सारे काम अच्छे होते हैं, बहुत सारे काम कामों की आलोचना होनी चाहिए। तो ये एक मुझे लगता है कि ये एक मीडिया के लिए बहुत चैलेंजिंग दौर है कि वो कैसे बैलेंस करे। बैलेंस करने से मेरा मतलब ये नहीं है कि अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसको आप कहें ना और उसका दूसरा पक्ष भी दिखाएं।
हम्म हम्म हम्म।
कहने का मतलब ये है कि बिल्कुल ही दो तरह से बंट जाना मीडिया का, ये ख़तरनाक है किसी भी देश के लिए, किसी भी लोकतंत्र के लिए।
तो आपने एक वर्ड यूज़ किया, इंडिपेंडेंट मीडिया के पास लोग चले गए। आपके अकॉर्डिंग इंडिपेंडेंट मीडिया है कौन?
देखिए, इंडिपेंडेंट मीडिया का मतलब वही है कि जो लोग मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं हैं। बेसिकली आपको एक चैनल स्टार्ट करने के लिए कुछ सौ करोड़ चाहिए होते हैं, तो जिसके पास सौ करोड़ नहीं है, जो अपनी वेबसाइट्स चला रहे हैं। और जब भी मैं इंडिपेंडेंट मीडिया कहता हूँ तो उसका मीडिया मीडिया किस तरह से बनता है? मीडिया मीडिया इस तरह से बनता है कि मान लीजिए कोई ख़बर है तो उसको ख़बर को सबसे पहले किसने कवर किया, और ये नहीं कि कोई ट्रेंड में आ गया तो उसको फॉलो कर रहे हैं, जो कि ज़्यादातर न्यूज़ चैनल्स यही करते हैं।
जी।
मेरी नज़र में मीडिया हाउस वो है जो किसी खबर को सबसे पहले रिपोर्ट करता है, उसको फॉलो करता है, बेसिकली उस खबर को लीड करता है वो मीडिया हाउस। तो वो एक आई थिंक बहुत सारे ऐसे मीडिया हाउसेस हैं हमारे देश में जिन्होंने उन मुद्दों को उठाया जो मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं कवर कर रहा था। तो मेरी नज़र में वो इंडिपेंडेंट मीडिया हाउस हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा फंडिंग नहीं है, लेकिन फिर भी वो ख़बरों को लीड कर रहे हैं, जो इम्पोर्टेंट इश्यूज़ हैं, जो सही सवाल हैं वो सरकार से पूछ रहे हैं। आ, किसी भी तरह से, मतलब केसेस का डर है और
लेकिन उसको भी आप स्वतंत्र कैसे कह सकते हैं? देखिए, एक तो हम अभी जो मीडिया, जैसे आपने बोला कि दो पार्ट्स में बट गई है, एक राइट विंग हो गया, एक लेफ्ट विंग हो गया, राइट?
हम्म हम्म जी हम्म।
अब उसमें अगर मैं राइट विंग को सपोर्ट करती हूँ, मैं हूँ अगर मैं चलाना चाहती हूँ कोई मीडिया हाउस और मैं अगर राइट विंग को सपोर्ट करती हूँ तो ज़्यादातर मैं ऐसा करूँगी कि उसके सपोर्ट में ही बोलूँगी।
हम्म।
अगर मैं लेफ्ट विंग को करना चाहूँगी तो लेफ्ट विंग को सपोर्ट करूँगी। इसमें इंडिपेंडेंस कहाँ आ गई? इंडिपेंडेंस तो है ही नहीं ना, क्योंकि मैं तो एक परसेप्शन बना के चल रही हूँ ना कि he is the right, he is the right.
हाँ, नहीं, इसमें इंडिपेंडेंट होने का मतलब सिर्फ ये नहीं है, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस भी होनी चाहिए आपकी कि बहुत सारे ऐसे मीडिया हाउसेज हैं जो जिनको फंड गवर्नमेंट करती हैं, जिनको एड एड गवर्नमेंट से मिलते हैं, तो वो उनकी मजबूरी हो जाती है एक तरह से कि सरकार के साथ में जाना।
हम्म। अच्छा।
अदरवाइज़ आप कैसे अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरीज पे करोगे अगर आपके पास बड़ी फंडिंग नहीं है। हालांकि इतना रेवेन्यू वो वैसे भी सही तरीके से भी अर्न कर सकते हैं, अर्न करते हैं कि वो सैलरीज तो पे कर सकते हैं, अपना मीडिया हाउस चला सकते हैं, लेकिन वो जो बिजनेस बढ़ाने की बात है ना, वो मजबूर करती है बड़े मीडिया हाउसेस को चंदा लेने के लिए, विज्ञापन लेने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो उससे क्या होता है कि आपका इंडिपेंडेंस कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ होती है। लेकिन जब आप एक छोटा मीडिया हाउस चला रहे होते हैं तो उसमें आपके पास में छोटे लोग हैं, अब छोटी टीम है और
हम्म हम्म।
उस वो थोड़ा सा मुझे लगता है कि वो बहुत तरह से इंडिपेंडेंट होता है कि आपके ऊपर किसी का दबाव नहीं होता है।
हम्म हम्म हम्म।
और मीडिया हाउस किसी भी चैनल को मीडिया हाउस बनने के लिए अगर वो फैक्चुअली रिपोर्ट कर रहा है और सही खबरें सही मुद्दे उठा रहा है तो मेरी नज़र में वो इंडिपेंडेंट है।
आजकल मीडिया जर्नलिज्म का मेन मोटिव क्या रह गया है?
देखिए जर्नलिज्म का
क्योंकि अब तो सब कुछ कॉरपोरेट हो गया है ना।
देखिए हाँ अभी अभी भी ऐसा नहीं है कि मीडिया पूरी तरह से कॉर्पोरेट हो गया है। Corporate corporate corporatization of media is not a bad thing होना चाहिए बिजनेस अर्न करना चाहिए।
हम्म।
लेकिन जो जो बेसिक सिद्धांत हैं जो जर्नलिज्म के क्योंकि अगर मीडिया सरकारी हो जाएगी तो फिर तो <laughs> जो कि हो गई हैं बहुत सारी। तो देखिए हमेशा से मीडिया का जो काम रहा है वो रहा है कि इन्फॉर्म करना और एजुकेट करना और पॉलिसी चेंजेस के लिए एडवोकेट करना। तो मुझे लगता है कि अभी भी ये चीज़ है और ये चीज़ बहुत सारे लोग कर रहे हैं। हाँ अब अब आप समझिए कि मान लीजिए कोई एक रोड बनी, ठीक है, मैं हमेशा कहता हूँ, ये एग्जांपल देता हूँ कि अगर कोई रोड बनी है तो लोगों का ये एक्सपेक्टेशन है कि हम ये बात कहें आकर के कि नितिन गडकरी जी ने बहुत बढ़िया काम किया है। आ, और ये भी चीज़ दिखाई जानी चाहिए मीडिया में, ऐसी बात होती है। लेकिन आ, मीडिया को हम लोग वॉच डॉग कहते हैं कि ये जो भी जो फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी है कि जो तीन पिलर हैं कि आपका ब्यूरोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी है आ, आपके पास में जुडिशरी है, आपके पास में जो नेता विधायक हैं, लेजिस्लेचर जो जो लॉ मेकर्स हैं, तो इन ये तीनों पिलर जो हैं आपके वो सही से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये काम करना मीडिया का काम है, ठीक है। ये इस काम की जिम्मेदारी मीडिया की है, वॉच डॉग की जिम्मेदारी है मीडिया की बेसिकली। तो ये कहना कि पॉजिटिव न्यूज़ नहीं दिखाई जा रही तो वो मुझे लगता है कि गलत होगा, क्योंकि सरकारों के पास में खुद फंड होता है। जो विज्ञापन की जिस बात करी वो एक अलग से सरकारी फंड है पीआर का, जो सरकार अपनी योजनाओं को प्रोपगेट करने के लिए न्यूज़ चैनल्स को देती है।
जी जी।
तो जो अच्छे काम हो रहे हैं, जो सड़क बन रही है, वो काम नहीं है मीडिया का रिपोर्ट करना। अगर वहाँ पे कुछ गड़बड़ होती है, कुछ देश में क्या गलत है जो नहीं होना चाहिए, वो काम है।
ओके। हम्म।
So basically media does the negative work to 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 bring the positive change. या मेन मोटिव ये है।
Okay, तो मेन मोटिव ये है अभी। लेकिन अभी तो कुछ अलग ही चल रहा है, थोड़ा सा मोटिव कुछ चैनल्स का अलग हिल गया है, क्योंकि अभी तो अच्छी चीज़ें ही दिखाई जा रही हैं।
हम्म। जी हाँ, ये एक मतलब एक दुर्भाग्य ही कहेंगे इसको अपने देश का कि मतलब आलोचना को ना जो हमारे दर्शक हैं वो आलोचना की तरह ले रहे हैं, ना आलोचना की तरह आलोचना की जा रही है, और ना ही मतलब एक जो होता है ना कि एक स्पेस आपके लिए बनना, किसी भी चीज़ की आलोचना करना बहुत ख़तरनाक हो चला है, जो कि बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
हम्म।
और जनता को यह समझना होगा कि ये जो स्पेस है, ये जो independence of criticising your leaders, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है वो किसी भी डेमोक्रेसी को थ्राइव करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज़ तो फिर सब कुछ अच्छा अच्छा लगेगा आपको, आपके <laughs> वही जो मतलब जो किया जाता है कि यार शेर को पालना महंगा होता है तो क्या हो गया अगर डीजल पेट्रोल महंगा हो गया, वो अल्टीमेटली आपके जेब से जाएगा, आपको मुश्किलें होंगी और इसको स्वीकार करना चाहिए। और इसको अगर कोई कह रहा है गलत को गलत तो उसको उसका सपोर्ट करना चाहिए, उस रेदन की ऑफेंड हो जा रहे हैं कि हमारे फेवरेट नेता को आपने कुछ कह दिया।
ओके, सो जैसे कि हम लोग बात कर रहे हैं कि दो टाइप का जर्नलिज्म है।
हम्म।
एक तरफ हम अर्नब गोस्वामी जी को देखें तो वो ब्लाइंडली सपोर्ट करते हैं, ब्लाइंडली बोले या मतलब सपोर्ट करते हैं वो मोदी जी को हर चीज़ में।
हम्म। जी।
और एक तरफ रवीश जी को देखें तो वो हमेशा मतलब क्रिटिसाइज़ करते हैं और एक दूसरी पार्टी को सपोर्ट करते हैं।
जी जी।
आपके अकॉर्डिंग कौन सा ट्रू जर्नलिज्म है?
दोनों ही जर्नलिज्म से मैं परहेज करता हूँ, क्योंकि समस्या इस वक्त हमारे देश में यही है कि एक एग्जांपल अगर हम लें कि ये कहा जाता है कि हमारे देश में हिंदू मुस्लिम बहुत हो रहा है, ठीक है, कौन कर रहा है?
जी।
मीडिया वाले कर रहे हैं। तो एक मीडिया हाउस ये है जो दिन भर दो मौलानाओं को बिठा लेंगे, दो प्रवचन करने वाले जो शास्त्रियों को बुला लेंगे और दोनों में डिबेट करा दी, ठीक है। एक चैनल ये कर रहा है। दूसरा जो जिस आप बात करें, चाहे रवीश कुमार हों, चाहे अभिसार शर्मा जी हों, चाहे फिर अजीत अंजुम जी हों, ठीक है। अजीत अंजुम जी का थोड़ा सा ये है कि उनका ग्राउंड अप्रोच रहता है, वो जाते हैं ग्राउंड पे, लेकिन बाकी दो, दो बड़े नाम हैं, बहुत बड़े हैं, इनसे हमने बहुत कुछ सीखा है और बहुत अच्छा जर्नलिज्म इन लोगों ने किया है, इनका अपनी एक लेगेसी है। लेकिन इस वक्त क्या है कि एक जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो हिंदू मुस्लिम कर रहा है, और जो दूसरा जो जिस वैकल्पिक मीडिया की बात करते हैं, इंडिपेंडेंट मीडिया की बात कर रहे हैं, जैसे रवीश कुमार जी हो गए और बाकी लोग हो गए, वो कह रहे हैं अपने चैनल्स में कि हिंदू मुस्लिम नहीं करना चाहिए, लेकिन करना क्या चाहिए? ये बहुत बड़ा सवाल है मीडिया के सामने, क्योंकि हमारे देश से आई थिंक जो ग्राउंड रिपोर्टिंग है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। किसी भी सरकार के लिए आप ये खुद सोचिए कि कितना अच्छा होगा, आप अपने चैनल में ये कहते हैं कि बीजेपी मुस्लिमों से नफ़रत करती है, बीजेपी अल्पसंख्यकों को नहीं चाहती है कि वो वो सही से रहें, आ, उनके लिए मुश्किलें पैदा कर रही है। अब आप सोचिए कि बीजेपी पार्टी जो कि एक ख़ुद को प्राउडली वो हिंदुत्ववादी संगठन, हिंदुत्ववादी पार्टी कहते हैं, तो ये उनके लिए ये तो अच्छी ही बात है कि आप उन्हीं के एजेंडा को पुश कर रहे हैं। यही तो वो चाहते हैं कि हिंदुओं के मन में ये मैसेज आए कि भाई हम हिंदुओं के लिए काम कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो इसमें तो मतलब इसमें उनको कोई ऐतराज़ भी नहीं है। अगर आ, किसी भी पार्टी के लिए ये ये कहाँ से मुश्किल बात होगी कि अगर आप अल्टीमेटली तो वही बात फैला रहे हैं ना। लेकिन जब समस्या कब आती है पार्टियों के लिए, ख़ास करके जब आप इस तरह की कोई रिपोर्ट करके ले आते हैं जो उनके लिए डिनाई करना मुश्किल हो जाता है।
बिल्कुल।
फॉर एग्जांपल आप मणिपुर चले जाइए, मणिपुर में लॉ एंड ऑर्डर पिछले साल डेढ़ साल से पूरी तरह से कोलैप्स हो चुका है। कोई भी वहाँ पर आपने कभी नहीं सुना होगा किसी भी जगह पर पूरे हिंदुस्तान में कि बीएसएफ की गाड़ी जा रही हो और लोग साइड ना दे रहे हो या लोगों को डर नहीं लग रहा, लेकिन वहाँ पर बीएसएफ की गाड़ी को लूट लिया गया। बीएसएफ के कपड़े, गोला बारूद, गन, सामान खाने का सब कुछ लूट लिया वहाँ की पॉपुलेशन ने, मणिपुर की। ये आपको खबर शायद ही कहीं मिले।
बिल्कुल नहीं मिली।
तो इस पर भी हम लोग बात कर सकते हैं कि जो मणिपुर में इतनी बड़ी घटना हुई, इतनी सब चीज़ें हुई, तो जब मैं गया वहाँ पर और रिपोर्ट करके ले आया तो लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि भाई ये तो हमने देखा ही नहीं था। अब यहाँ पर दिल्ली में बैठे हुए पत्रकार, जिसको मैं आर्म जर्नलिज्म कहता हूँ कि अपना कुर्सी पे बैठे आपने और ज्ञान दे दिया और फिर आपको लगता है कि सब वो सही नहीं है, उसको डिनाई करना सरकार के लिए बहुत आसान हो जाता है। लेकिन जब आप ग्राउंड से लेकर के आते हैं, रियल वॉइसेस, लोगों की आवाज़ें लेकर के आते हैं, तो वो फिर वो होता है असली जर्नलिज्म जो आपने हो सकता है कि एक समय पर किया हो।
हम्म।
और जितने भी बड़े यूट्यूबर्स हैं उनके लिए बहुत रिस्पेक्ट है, लेकिन अभी इस वक्त जो है वो पूरी तरह से एकदम बट गया है। उसके और भी रीजंस हैं। उसका दूसरा एक बड़ा रीज़न ये है कि अगेन मैं उसी बात पर आ रहा हूँ कि हम लोग, हम, ये ऐसा दौर है जो कंफर्मेशन बायसेस का दौर है ये, कि जो आपकी ऑडियंस बन गई है, जो आपका टारगेट ऑडियंस है, उसको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी हो गया है सभी के लिए। क्योंकि द मोमेंट आप जिस पार्टी पार्टी छोड़ दीजिए, जिस विचारधारा पे हम आते हैं कि आप लेफ्ट हैं, राइट हैं, सेंटर हैं, सेंटर तो कुछ रह नहीं गया। अगर आपने थोड़ा सा भी आ, किसी एक ऐसी लेट से कि ऐसे मूव को, किसी पॉलिटिकल मूव को सपोर्ट कर दिया जो मान लीजिए बीजेपी ने किया है, तो ये उसका समर्थन कर पाना रवीश कुमार जी के लिए बहुत मुश्किल होगा।
सिमिलरली राहुल गांधी को सपोर्ट करना जो जिनको हम गोदी मीडिया कहते हैं उनके लिए बहुत सुसाइडल हो सकता है, उनके जो व्यूअरशिप है। लेकिन
अच्छी चीज़ों को सपोर्ट करना आपका मतलब है।
आ, नहीं, अपने जो उनकी टारगेट ऑडियंस है उनके अपने कंफर्मेशन बायसेस हैं, वो एक ही चीज़ के सुनना चाहते हैं।
ओके। हम्म। यस यस।
अगर आप थोड़ा सा उसमें गड़बड़ हो तो आपको खुद कह देंगे अरे यार ये तो बिक गया।
हम्म।
<laughs> तो ये बहुत बड़ी समस्या हो गई है।
हाँ हाँ हाँ।
अब उसका रीज़न क्या है?
जी जी जी।
उसका रीज़न ये नहीं है कि रवीश कुमार निष्पक्ष नहीं होना चाहते हैं, उसका रीज़न ये नहीं है कि हमारे अर्णब गोस्वामी निष्पक्ष नहीं होना, उसका रीज़न है आ, बहुत ज़्यादा कि एक तो पहला कंफर्मेशन बायस, और दूसरी बात जो है जैसे यूट्यूब पर, क्योंकि हम रवीश की बात करते हैं, यूट्यूब को हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं, यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है वो उसी चीज़ को पुश करेगा जिसमें लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं।
हम्म।
एंड द मोमेंट आप उनके कंफर्मेशन बायसेस से अलग बात करते हैं ऑडियंस के, तो जाहिर सी बात है आपका एंगेजमेंट डाउन जाएगा और it would be suicidal for your channel.
हम्म।
<laughs> तो तो बड़ी मुश्किल है ये।
बिल्कुल। आप प्लीज़, हाँ मैं उसी बात पे, क्योंकि आप वहाँ गए थे, ग्राउंड रिपोर्ट करी थी आपने, मणिपुर के ऊपर बात करना चाहेंगे, ऐसी सिचुएशन क्यों हुई है वहाँ?
हम्म जी जी। देखिए ये मतलब इस सवाल आ, बहुत अच्छा है आपका कि ऐसी सिचुएशन क्यों हुई है और <laughs> सारा देश यही इस इस इसके पीछे के रीजंस को तलाशने की कोशिश कर रहा है। हम यहाँ बैठे बैठे बहुत आसानी से कह देते हैं कि मोदी जी फेल हो गए हैं और ये हो गया है वो हो गया है। मैंने भी किया था, मतलब पिछले साल आई थिंक जुलाई का ही महीना था जब मैंने एक वीडियो बनाया था, मणिपुर एक्सप्लेनर था वो वीडियो, एक्सप्लेन किया था कि क्या क्या हो रहा है। बट जब मैं वहाँ पर पहुँचा एक महीने बाद अगस्त में, तो मुझे जाके लगा कि यार ये तो उसके आसपास भी नहीं है जो मैं सोचा करता था, जो मेन स्ट्रीम मीडिया में चल रही हैं चीज़ें। तो ये समझाने से पहले कि रीज़न क्या है, हम उसकी सिचुएशन पे थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि ताकि आपके लिए तस्वीर थोड़ी क्लियर हो जाए।
बिल्कुल।
हम सबने वो वीडियो देखा था जो परेड हुआ था, नेकेड परेड था, वो बहुत विभत्स वीडियो था और बहुत दिल दुखा था सभी का।
हाँ जी।
अब आप समझिए कि वैली है, ठीक है, वैली है, वैली के चारों तरफ पहाड़ हैं, पहाड़ों पर ज़्यादातर कुकी रहते हैं और नीचे वैली में मैतेई रहते हैं। तो मैतेई नीचे, ऊपर कुकी। अब मैतेई में हिंदू भी हैं, कुछ क्रिश्चियंस भी हैं और कुकीज़ में ज़्यादातर क्रिश्चियंस हैं और मिज़ो जोमी कम्युनिटी वो लोग कहते हैं जो मिज़ोरम से आते हैं, जोमी उसका एक अम्ब्रेला टर्म है। तो और उनका पूरा सबको मिलाकर जाओ कहते हैं वो लोग। तो आप समझिए कि सबसे ऊपर कुकी लड़ाके हैं और उन्होंने अपने गांव के आगे बंकर बना रखे हैं, बड़े बड़े बंकर्स हैं जिसमें गोला बारूद असला सब कुछ है।
हम्म।
सिमिलरली मैतेई जो गांव है वहाँ पर भी उन्होंने अपने ये ये सब मैंने रिकॉर्ड किया है, मेरे वीडियोस में आपको देखने को मिलेगा। तो वहाँ पर उन्होंने बंकर्स बना रखे हैं।
ओके।
बहुत जैसे एकदम आप देखते हो मूवीज़ में, वॉर मूवीज़ में आप देखते होंगे, तो उस तरह से बंकर्स बने हुए हैं और उन बंकर्स में गोला बारूद असला हर तरह की चीज़ें उन्होंने अपने पास रखी हुई हैं।
जी जी।
आप सोचिए कि दो, एक कुकी मैतेई सामने सामने, वो ऊपर पहाड़, ये नीचे हैं। उसके बाद असम राइफल्स की एक एक लेयर है कुकीज़ के बाद में, ठीक है।
अच्छा।
उसके बाद एक और लेयर है इंडियन आर्मी की, ठीक है।
ओ।
उसके बाद एक और लेयर है बीएसएफ की। इसके बावजूद फाइटिंग हो रही है, इसके बावजूद वो यहाँ से फायर करते हैं, ये यहाँ से फायर करते हैं। बीच में तीन लेयर ऑफ हमारी ये है आर्म फोर्स पर्सनल्स के हैं। उसके बावजूद ये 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 इश्यूज आ रहे हैं, उसके बावजूद गोलियां चलती हैं, उसके बावजूद लोग मर रहे हैं।
और कहाँ लैक कर रहे हैं जो हम लोग ये कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं?
देखिए अब ये आ, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। जैसे एक तो सबसे बड़ी जो समस्या है, मतलब इसके अगर जो मुझे वहाँ पर जाने के बाद इसका जड़ समझ में आया, वो सिर्फ और सिर्फ रिसोर्सेज पर कब्जा किसका होगा, ठीक है। देखिए ये मैतेई के लोग कहते हैं कि हमने कुकीज़ को वहाँ बसने के लिए लैंड दिया और अब वो लोग वो उसको अपना मान के रह रहे हैं और अब इतने समय से रह रहे हैं तो उनके लैंड वो रह ही रहे हैं। अब उसमें जो एक इंटरेस्टिंग एंगल ये है वो है पॉपी प्लांटेशन का। पॉपी प्लांटेशन, अफीम की खेती, ठीक है। आपने शायद सुना होगा गोल्डन ट्रायंगल के बारे में। गोल्डन ट्रायंगल जो है वो आप समझ लीजिए कि इंडिया के बाहर जो म्यांमार है और एक दो और देश हैं उसमें आप देख लोगे तो उसमें वो पूरा अफीम की खेती के लिए जाना जाता है,
ओ यस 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 यस.
ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
तो वहाँ से अफीम पहले अंदर हमारे देश में कहाँ से आती, उसी उसी एक मोरे जगह है हमारे यहाँ पर जो म्यांमार और इंडिया को अलग करता है।
हम्म।
तो मोरे जगह से हमारे यहाँ बहुत स्मगलिंग हमेशा पकड़ी जाती रहती है वहाँ पर अफीम, आप देख सकते हो न्यूज़ में भी।
अच्छा।
तो वहाँ से अफीम, अफीम के साथ साथ हथियारों की भी स्मगलिंग होती है हमारे देश में। तो वहाँ से अफीम आया और क्योंकि उधर काफ़ी चीज़ें हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा ये हो चुका था, तो यहाँ पर भी लाना था। तो बहुत सारी कम्युनिटीज़ ने बहुत समय से कोशिश की और मणिपुर में जो पहाड़ी इलाके हैं उन पर बहुत जम करके अफीम की खेती होती है, ठीक है। अब मैतेई जो कम्युनिटी है वो ये कहते हैं कि यार हमारे जो वैली है, वैली में एक बहुत बड़ी लेक है, तो उस लेक का पानी जो है धीरे धीरे बढ़ रहा है, जब भी आता है तब उसका पानी जो है हमेशा, बहुत बड़ी लेक है वो, हाँ।
हम्म। बढ़ जाता है।
तो वो हो क्यों रहा है? क्योंकि पहाड़ ऊपर से कट रहे हैं पॉपी प्लांटेशन के लिए, ठीक है। पहाड़ नहीं होंगे तो पानी रुकेगा नहीं, पानी नीचे आएगा, तो इनका जो खेती करने का ज़मीन है वो डूबेगा, धीरे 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 डूबेगा। यहाँ पर इनको वाटर बॉडीज़ ख़त्म होंगी, इश्यूज होंगे। तो ये कहा जा रहा है, लेकिन आ, समस्या क्या है कि एनवायरनमेंट से भी ज़्यादा दिक्कत यह है कि मैतेई कह रहा है कि यार जब हमने हमारी ज़मीनें हैं, हमारी ज़मीनों पर इतना पॉपी प्लांटेशन हो रहा है, इतना अफीम की खेती हो रही है, इतना ज़बरदस्त मुनाफा उन लोगों को मिल रहा है, हमें क्यों नहीं?
अच्छा। ए,
ठीक है। अब वहाँ पे समस्या ये है कि इसके पहले जो ये था कि वो आदिवासियों की ज़मीन, मतलब एक ये क्या था कि वहाँ पर ये ज़मीन ले नहीं सकते थे क्योंकि ट्राइबल नहीं माना जाता था मैतेज को। तो मैतेज को जैसे ही ट्राइबल अगर घोषित कर देती सरकार तो उनका हक उस पहाड़ों पे हो जाता, फिर वो खरीदने बेचने लग जाते।
हम्म।
अब इनका पूरा ये प्लानिंग थी और जैसे वहाँ की हाई कोर्ट ने ये डिसीजन दे दिया था कि इनको चलो हम ट्राइबल बना लेते हैं मैतेज को, बस उसी के बाद सारा कुछ ये हुआ है।
हम्म। हम्म।
ठीक है, तो ये पूरा खेल जो है वहाँ पर रिसोर्सेज का है, जिसमें अब गवर्नमेंट क्यों अच्छे से क्रैक डाउन करके पॉपी प्लांटेशन को ख़त्म नहीं कर रही है, वो अब वही बता सकते हैं कि क्योंकि अब वो कौन से वो कहावत है कि कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा।
समझ
<laughs> ठीक है, तो अब कितना क्या हिस्सा इनको मिल रहा है, किस लिए नहीं रोकी जा रही है लड़ाई, वो अब इसका बेहतर जवाब आई थिंक गवर्नमेंट ही दे सकता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये है लबो लुआब, आपको यही स, आ, मुझे समझ में आया था, ये पूरी लड़ाई रिसोर्सेज की है और कैसे सारा आ, जो ये अफीम का पैसा है वो एक ग्रुप के पास जा रहा है, दूसरे ग्रुप के पास नहीं जा रहा है। इसलिए आप देखोगे तो ज़्यादा जो गुस्सा होगा ज़्यादा, क्योंकि मैतेईज हमेशा से अपने आप को बहुत स्ट्रांग मानते थे और अपने आप को मालिक मानते थे मणिपुर का, लेकिन अभी चीज़ें बहुत बदल गई वहाँ पे।
थोड़ा ईगो पे भी बात आ गई है।
हाँ ऑब्वियसली, मतलब वो सब तो चीज़ें होंगी, ये सब ये सब तो
बट ये नहीं, वो तो ठीक है, लेकिन ये वॉर को क्यों नहीं रोक पा रही है गवर्नमेंट? कहाँ लैग कर रही है?
देखिए वही मैंने कहा ना कि आपको वॉर रोकने के लिए फिर आपको बहुत सारे ड्रास्टिक चेंजेस लाने पड़ेंगे। आपको ये बैठ के बात करनी होगी मैतेई से, कुकी से कि वो कैसे जो रेवेन्यू है, मतलब मैं पॉपी प्लांटेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, उसके रेवेन्यू की नहीं बात, जो जो रिसोर्सेज हैं कि चलो हमने पहाड़ दिया था यार, हमारा ये था हमारा वो था, उसको कब से कैसे टैकल करती है गवर्नमेंट, क्या उनको ट्राइबल्स बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए मैतेईज को।
हम्म। हम्म।
तो जब तक कि ये ये सब चीज़ें बहुत बेसिक सवाल हैं और ये तभी हो सकता है जब आप दोनों ग्रुप्स के बीच में डायलॉग हो। मैं जब वहाँ पे था तो मैंने बहुत सारे मैतेईज बच्चों को कहा कि आप लोग अपने दोस्तों जो कुकीज़ हैं या फिर जो जोमी हैं उनसे आप बात क्यों नहीं करते, मिज़ो हैं, और वो बोले नहीं नहीं सर हम बात नहीं करते।
बिल्कुल। हम्म।
तो कुछ लोगों को बात करवाई मैंने, कोशिश भी की कुछ वहाँ से आ, कुछ पॉजिटिव स्टोरीज निकल के आए, बट वो आ, बहुत मतलब वो जो कहते हैं ना कि जैसे एक एक अपनी ग्रुप को लेकर के, जैसे मैतई है तो मैतई को लेकर के बहुत प्रोटेक्टिव हैं वो लोग, कुकीज़ हैं तो कुकी को लेकर, नागा हैं तो नागा को, अब नागा उसमें किसी ने टच नहीं किया, जो नागा समुदाय है वहाँ का वो और वायलेंट हो जाते हैं, तो उनके अपने इश्यूज़ हैं, उनकी अपनी चीज़ें हैं। अब कुकी लैंड कोई मांग रहा है, कोई मैतई कह रहा है कि हमें ये नहीं करेंगे, तो बेसिकली बहुत उलझा हुआ है जब तक दोनों ग्रुप्स के, और ये सरकार नहीं कर सकती है, मतलब सरकार को सिर्फ सरकार ये चाहे कि हमने आप पे थोप दिया आप ये एक्सेप्ट कर लो, वो नहीं होगा वहाँ पे। सरकार को दोनों के साथ में डायलॉग करके आई थिंक अगर बात सुलझा सकते हैं तो वहीं से हल निकल के आएगा मणिपुर का।
आई थिंक इसको प्रॉब्लम को एक साल तो हो ही गया।
एक साल से ज़्यादा हो गया। जी।
तो अभी हम लोग बात कर रहे थे पीआर एजेंसीज की, जो आपने एक टर्म यूज़ किया, तो कुछ न्यूज़ ऐसी होती हैं जो पीआर एजेंसीज के थ्रू न्यूज़ में आती हैं और वो काफ़ी पॉपुलर हो जाती हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसे ही एक एग्जांपल, अगर लोग अगर दिन में सौ रेप केसेस हो रहे हैं, होते ही हैं, और उसमें सिर्फ एक रेप केस ऐसा होता है, वो भी आ, महीने में एक ऐसा होता है जो पूरा पीआर एजेंसीज के थ्रू मान लीजिए आप कहाँ, मतलब एक पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट मान लीजिए, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा न्यूज़ में हाइप पकड़ लेता है, राइट।
हम्म। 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 हम्म।
बाकी निन्यानवे को वो मौका मतलब आती ही नहीं न्यूज़ में। तो वो जो सेलेक्टिव जर्नलिज्म जो हो गया है उसके ऊपर आप क्या बात?
हम्म हम्म। हाँ, देखिए एक एक मतलब प्रॉब्लम भी नहीं कहेंगे इसको, क्योंकि हमारा देश इतना बड़ा है, हमारे पास में और इतनी सारी घटनाएं रोज़ाना होती हैं, सभी घटनाओं को मतलब एक एक करके देखना थोड़ा सा मुश्किल होगा। आप ये बताइए कि अगर आप सो आप आपको दिन भर जिन जगहों पर मान लीजिए मर्डर हुआ है, तो मर्डर का अगर हम सिर्फ नाम अगर बताते चलें, कैसा आप आप उसको कंज्यूम कर पाओगे? नहीं कर पाओगे उसको, ठीक है। तो आपके लिए भी वो आ, मुश्किल होगा। एक ही तरह की न्यूज़ आप देख, आप आप चाहते भी हो कितना बड़ा देश है और हर हिस्से की खबरें आ जाए, वो भी नहीं पॉसिबल हो पाता। तो इसके लिए, इसीलिए जो ब्यूरोज़ बटे हैं अखबारों में या टीवी चैनल में या फिर local media, hyper local media जो हैं, तो वो अपने यहाँ पर अपने लेवल पर कवर करते हैं उसको, उसका डेटा चाहे उनको मान लीजिए अगर इस तरह की कोई घटना हुई है तो थाने से मिलती है, तो उसका एक रिकॉर्ड ये होता है। और उस जब वो रिकॉर्ड लेकर के कोई वो रिकॉर्ड हमारे पास में आता है कि लेट से यूपी में इस पीरियड के दौरान इतने सौ ऐसे केसेस आए, ठीक है, तब आपको एक बेटर अंडरस्टैंडिंग मिलती है कि हाँ what is going on in that state, ठीक है, तभी आप उसको एनालाइज कर पाते हो।
हाँ। हम्म।
बाकी रही आपकी बात की सिलेक्टिव जर्नलिज्म की, तो देखिए एक भी शख्स को एक भी मुद्दे को अगर मीडिया हाईलाइट करा सकता है, करा पाया और वहाँ उन लोगों को न्याय मिला, तो मुझे लगता है कि ये ये बहुत अच्छी बात है, जहाँ जिन लोगों के साथ में अन्याय हुआ। तो आप सबको नहीं कवर कर सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं किसी को ना करो, क्योंकि आप सबको नहीं कर पाए।
फिर एक मीडिया का नाम दे दिया गया गोदी मीडिया, वो कहाँ से पकड़ा और क्यों लोगों के दिमाग में एक अलग ही परसेप्शन चला गया उसका?
जी। देखिए, गोदी मीडिया, लैपडॉग मीडिया, ये दिया हुआ टर्म है रवीश कुमार का। अब इस ये बहुत कई बार बुरा भी लगता है क्योंकि ग्राउंड पे हम जाते हैं, ग्राउंड पे जब हम जाते हैं तो हमें इस तरह के बहुत सारे चीज़ें फेस करनी पड़ती। भाई गोदी मीडिया से हैं आप, आप कहाँ से हैं?
अच्छा।
हाँ, तो बड़ा ख़राब लगता है कि हमारे मीडिया बंधुओं को इस तरह से लोग ट्रीट करने लग गए हैं, लेकिन इसमें उनका उनका कोई दोष नहीं है, हम जनता को दोष नहीं दे सकते हैं। ये लगातार सिर्फ और सिर्फ हमारे जो सत्ताधारी पार्टी है उसकी आप आलोचना बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। अगर कोई आलोचना कर रहा है तो उसकी आलोचना आप कर डाल रहे हैं, और सरकार की कमियां गिनाना तो बहुत दूर की बात है। कमियां हम क्यों गिनाते हैं? ताकि सरकार के आ, सरकार अपने अंदर सुधार लाए, लोगों का भला हो, इसलिए तो करते हैं ना। और क्यों करते हैं लोग आलोचना?
बेटर वर्क।
चीज़ें बेहतर हों। तो इसलिए जब आप इस तरह से एक तरफा जर्नलिज्म आप करना शुरू कर देते हैं तो फिर आपको गोदी मीडिया लोग कहती है कि ठीक है, आप लैपडॉग मीडिया हो चुके हैं। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि आज जो गोदी मीडिया है वो मुझे लगता है कि उन लोगों को ज़रूर समझने की कोशिश करनी चाहिए जिनको लगता है कि वो उनके कंफर्मेशन बायसेस को जब सर्व कर रहे हैं तो बढ़िया मीडिया हाउस है। कल को जब दूसरी सरकार आएगी तो फिर ये वही करेंगे, दूसरी सरकार के साथ मिल जाएंगे, फिर आप क्या करोगे? तो इसलिए जनता को, दर्शकों को बहुत आई I mean mean, सतर्क रहने की ज़रूरत है कि
तो आप इसको एक गोदी मीडिया वाला टर्म हटा के पेड मीडिया भी बोल सकते हैं, because वही
हाँ, पेड मीडिया, येलो जर्नलिज्म, ये सब तो टर्म्स टर्म्स बदलते रहते हैं <laughs> और मतलब वो कर्म <laughs> उनके वैसे ही रहते हैं हमेशा से रहे। जी
तो आ, पहले क्या होता था कि पहले इन्वेस्टिगेशन पार्ट नहीं था जर्नलिज्म, आई गेस.
नहीं, देखिए, इन्वेस्टिगेशन हमेशा से रहा है, लेकिन इन्वेस्टिगेशन रिपोर्टिंग के साथ साथ में अभी जो एक बदलाव आया है वो है कि न्यूज़ के साथ में अपने व्यूज़ को डाल देना, ठीक है, अपने जो आप सोचते हैं उसको इस तरह से ब्लेंड इन करना कि लोगों को समझ ना आए और लोग उसी को सच मानने लग जाएं।
हम्म।
मुझे लगता है कि ये अभी एक नया ट्रेंड चला है, specially after social media revolution. तो वो वो थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि आप करें, आप न्यूज़ को देखने का तरीका लोगों को बताएं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपके पास अगर कोई इन्फॉर्मेशन आई है तो आप उसको इंटरप्रेट ना करें। जब तक आप इंटरप्रेट नहीं करेंगे हमारी आम जनता को नहीं समझ में आएगा। And if you look at my videos कि मेरी कोशिश ये होती है और uh, कि मैं कोई टर्म इस्तेमाल ही नहीं करूँ अपने वीडियो में। मैं कोई जैसे किसी भी आप जो आदमी की हम जो एग्जांपल देते हैं कि मान लीजिए हमारा कोई रिक्शा वाले भैया हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं जिनको, लेकिन अगर वो देख रहे हैं आपका वीडियो तो उनको समझ में आ जानी चाहिए वो सारी चीज़ें। तो वो मेरी हमेशा से आ, कोशिश रहती है। अब ऐसे हालात में अगर आप बहुत अपना कोई परसेप्शन डाल देंगे उसके अंदर, अपना ओपिनियन ठूस देंगे उसके अंदर, तो वो उनको समझना बड़ा मुश्किल हो जाएगा और उससे वो मुझे लगता है कि वो नहीं करना चाहिए हमें, अनटिल अनलेस कि इट्स नेसेसरी.
हम्म, बिल्कुल। अभी जो रिसेंटली, क्योंकि आप मीडिया से हैं तो इसलिए मैं जानना चाहती हूँ कि अभी राहुल गांधी जी ने एक बयान दिया था, हिंदू हिंसक हैं, पार्लियामेंट में खड़े,
हम्म हम्म
और एक तरफ क्योंकि इस पे लोगों के काफ़ी ओपिनियन थे कि उन्होंने हिंदुओं के खिलाफ बयानबाजी करी है, तो वहाँ पे कोई खड़ा ही नहीं हुआ, मतलब उनके मतलब कोई स्टेप नहीं लिया गया इसके लिए।
हम्म हम्म नहीं देखिए
वाई? एक ऑपोजिशन का ऐसा लीडर जो कि एक पीएम के पद के लिए है और वो ऐसे बयान जब देता है, वो भी हिंदुत्व राष्ट्र के लिए, आपके अकॉर्डिंग क्या?
हम्म। हम्म नहीं देखिए सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम लोग जो जड़ है वो हम बात नहीं कर रहे हैं। किस तरह की हिंसा की बात राहुल गांधी ने की है? लेट्स से कि वो उन्होंने कहा कि हिंदू हिंसक हैं, ठीक है, ये तो मोदी जी का जो बयान था कि हिंदुओं को हिंसक कहा, ठीक है, तो बेसिकली फिर उसके बाद उनका जवाब था कि बीजेपी हिंदुत्व को रिप्रेजेंट नहीं करती है। सो बेसिकली समस्या क्या है ना कि ये हिंसक हैं, नहीं हिंसक हैं, या फिर क्या है नहीं कहा। जब तक जब तक मुझे अगर मुझे बहुत खुशी होती है जब कोई मुस्लिम आकर के ये कहता है कि यार हमारे इस्लाम में ये सब चीज़ें हैं, यहाँ सुधार होना चाहिए। सिमिलरली जब कोई हिंदू आकर कहता है कि यार हम यहाँ पे गड़बड़ हो रहे हैं, हमें ये चीज़ सुधारनी चाहिए, हिंदू बहुत सहिष्णु होते हैं, इस तरह की बातें आप सुनते होंगे। मैं उनसे पूछता कि ये, ये अच्छी चीज़ है कि ख़राब चीज़ है? आप क्या मतलब आप क्या अगर मान लीजिए आपको लगता है आपको लगता है कि आ, हिंदू जो है बहुत सहिष्णु होते हैं, मुस्लिम जो है बहुत कट्टर होते हैं, तो आप भी कट्टर होना चाहते हैं, आप मुस्लिम बनना चाहते हैं? या मतलब मुझे ये समझ में नहीं आता है कि हम एक पॉजिटिव चीज़ को नेगेटिव कैसे बना देते हैं कि हमारे यहाँ ये नहीं होता, हमारे यहाँ वो नहीं होता, आपके यहाँ नहीं होता है तो दुनिया का हर जो धर्म मानने वाला इंसान है उस सबको यही लगता है कि उसके यहाँ वो उसका धर्म जो है वो सबसे बढ़िया, उसका वे ऑफ लिविंग सबसे बढ़िया है।
तो नहीं हम्म
नहीं, लोगों का इस पे ये भी बोलना है कि अगर नुपुर शर्मा जी ने जब ये बयान दे दिया था मुसलमानों के खिलाफ, फतवा जारी हो गया था, ये चीज़ें हो गई थी, लेकिन अभी तो कोई धरने पे नहीं बैठा, अभी तो कोई हिंदू किसी में से बैठा, बस सुन के बैठ गए लोग।
हम्म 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 तो मैं वही तो मैं कह रहा हूँ कि अच्छी चीज़ है, खराब चीज़ है।
नहीं, अच्छी चीज़ है बट
अभिव्यक्ति की आज़ादी, ठीक है, अभिव्यक्ति की आज़ादी।
अब नहीं, अभिव्यक्ति की आज़ादी में एक लाइन बॉर्डर होता है, उससे आगे बोलना वो तो गलत है ना।
हम्म हम्म। नहीं देखिए मैं कह रहा हूँ कि हिंदू हिंसक होते हैं, ये ये बात कहने के बाद हिंदू समाज को अपने अंदर देखना चाहिए कि क्या हम सही में, क्या ऐसी कोई चीज़ है जो हमें ये कहती है कि भाई हम हिंदू हिंसक हो चुके हैं। कितने सारे ऐसे केसेस आए जिसमें मुसलमानों को पीट पीट कर सड़क पर मार दिया गया, मॉब लिंचिंग कर दी गई। मैं नाम नहीं गिना सकता हूँ, सुबह शाम हो जाएगी आपको ये करते हुए। और इस तरह इसका मतलब ये नहीं है कि सारे हिंदू हिंसक हैं, इसका मतलब ये भी नहीं है कि, कि राहुल गांधी ने सही कहा है। कहने का मतलब ये है कि जब भी निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, आप एक बेहतर समाज बनने की तरफ अग्रसर होइए, दूसरों से कंपेयर करके आप उनके जैसा क्यों बनना चाहते हैं, मुझे ये ये समझ में नहीं आता है। तो आप अगर किसी ने कहा है राहुल गांधी को, मैं क्या किसी उसका रिप्रेजेंट, वो एक पार्टी के नेता हो सकते हैं, लेकिन एक समाज को, एक समाज के तौर पर उसको अपने अंदर देखना चाहिए कि यार ऐसा तो हुआ है, ये हमारे यहाँ लिंचिंग, मॉब लिंचिंग मतलब मुझे लगता है दुनिया का सबसे विभत्स क्राइम है, वो चाहे किसी धर्म में कहीं पर भी हुआ, लेकिन हमारे यहाँ वो चीज़ें हुई। बहुत सारे लोगों को, मैं पिछली पिछले साल जब मैं गया था आई थिंक मेवात में, तो वहाँ जो मैंने देखा कि नासिर और जुनैद की पीट पीट कर हत्या कर दी गई, दो लोगों को बांध करके मारा गया। आ, और तो अब इस तरह की जब सिचुएशन आती है, इस तरह के जो है,
नहीं, अगर आप ये बात बोलते हैं तो वेस्ट बंगाल बंगाल का जो एक केस आया है नया,
जी बिल्कुल बिल्कुल मैंने पढ़ा है।
तो वो उसको फिर आप किस रूप में देख?
देखिए देखिए उस उस अगर उस रिपोर्ट को, अगर आप मेरी रिपोर्ट को देखेंगे तो मैंने उसको भी क्रिटिसाइज़ किया है कि ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, वो गलत है, इसमें इफ़ एंड बट की कोई बात ही नहीं है। देखिए समस्या वही है कि हम गलत को,
हमारा कहने का मतलब ये है कि चलिए एक हिंदू वर्ग में कुछ लोग हैं जो शायद हिंसक हो सकते हैं, लेकिन ऐसा डिनाई भी नहीं किया जा सकता कि मुसलमानों के वर्ग में ऐसे लोग नहीं हैं जो हिंसक नहीं हैं।
जी। नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं देखिए, अच्छे बुरे इंसान दुनिया के हर धर्म, हर गली, हर घर, हर जगह होते हैं।
मुसलमान लोग भी हिंस हाँ वही।
मैं लोगों को कहता हूँ कि अगर आपको लग रहा हो ना कि आपके आपके धर्म के लोग बहुत बढ़िया हैं, तो अपने रिश्तेदारों को याद कर लो।
<laughs>
तो ये तो है, ये तो हर जगह होते हैं। अब फिर सवाल लोगों का आ जाता है कि भाई यहाँ ज़्यादा होता है, यहाँ कम, कौन सर्वे हुआ था, कहाँ ज़्यादा होता है, कहाँ कम होता है, ये ये, ये सब फालतू की बातें हैं।
लेकिन मेरा मतलब मेरा मोटिव जो है आपसे आंसर कर, क्वेश्चन करने का वो ये है कि एक ऑपोजिशन का लीडर जब ऐसी बातें बोलता है एक हिंदू राष्ट्र में बैठ के, मतलब हिंदू राष्ट्र ही माना जाता है हमारा देश, और हिंदू राष्ट्र में एक ऑपोजिशन का ऐसा नेता जो पीएम के पद के लिए एकदम दावेदार है और वो ऐसी बातें बोलता है, तो आपके हिसाब से वो सही है या गलत है?
हम्म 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 नहीं, उन, मुझे लगता है कि उनके जो बयान को उसको मैंने बताया ना, आप क्लियर किया कि उसको आप गलत कॉन्टेक्स्ट में आई थिंक आपने ले लिया है। उन्होंने बीजेपी के हिंदुत्ववाद की जो है वो ये कहा था, और बीजेपी पूरा देश नहीं है। फिलहाल हमारा देश जो है एक सेकुलर देश है हमारा, और सेकुलर डेमोक्रेटिक कंट्री में हम लोग रहते हैं, तो इसको हिंदू राष्ट्र कहना ठीक नहीं है।
हाँ अभी हाँ अभी सेक्युलर है, मेजॉरिटी तो हिंदू हिंदुओं की है।
हिंदू की है, लेकिन वो majority of Hindus don't support Hindutva. तो तो, तो जी, तो देखिए देखिए मेरी जो तरबियत है, मैं आरएसएस के स्कूल से पढ़ा हुआ हूँ, ठीक है, मैं शाखा में गया हूँ, तो मैं हर तरह की जो वहाँ बातें होती थी उनसे भी बहुत अच्छे से वाकिफ़ हूँ, और क्योंकि जिस समाज से आता हूँ वहाँ पर भी इस तरह की बातें होती थी।
हाँ ये तो करेक्ट है, ये थोड़ा सा थोड़ा सा हाँ। हम्म। हम्म, अच्छा।
तो बाद में जब आप पढ़ते हो, जब आप बहुत सारी चीज़ें अनलर्न करते हो, उस अनलर्न करने की प्रक्रिया में एक ये भी चीज़ शामिल थी कि हमारी सहिष्णुता, हमारा जो सेकुलर होकर के सोचने का नज़रिया है, वो हमें बहुत बहुत बेहतर इंसान बनाता है, बहुत अच्छे तरीके से आप चीज़ों को सोच पाते हैं, समझ पाते हैं, और सुधार की गुंजाइश जो हमारे धर्म में है, जो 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 ये खुलापन है, मुझे लगता है उसको सेलिब्रेट करने की ज़रूरत है। उसको एक बंद करके दूसरे धर्मों की तरह से कंपेयर करके दूसरे धर्मों कुछ कुछ चीज़ों को उठा करके ला करके अपने धर्म के सामने, ये देखो उन लोग, हम लोग कैसे पीछे रह गए। अब आप मत जाइए, आप क्यों उस तरह से बनना चाहते हैं कि चलो you know कि एक जो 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 भी आप कहते हो कि यार आ, ये सेकुलर है, तो सेकुलर होना तो कितनी नफरती इंसान को अपने आप से शर्मानी चाहिए। मुझे लगता है उसको ये सोचना चाहिए कि यार सेकुलर होना तो अच्छी बात है मेरे भाई, कि आपके हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई की भा, भाई भाई की बात नहीं है, नहीं होगा समाज में, फिर भी अगर आप बात तक कर रहे हैं तो ये तो अच्छी बात है।
आपको ये नहीं लगता कहने के लिए बस सेक्युलर है? <laughs> सोच।
नहीं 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 नहीं। देखिए, जर्नलिज्म में एक बात कही जाती है कि कोई भी चेंज वो तुरंत नहीं आ जाएगा, कोई भी चेंज तुरंत नहीं आ जाएगा, उसके लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा पड़ेगा सेम बातें बार बार रिपीट करते रहनी पड़ेंगी, ताकि इस देश में जो एक ऑर्डर बना हुआ है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, एक संविधान है, देश उससे चलता रहे।
इसको बोलते हैं कि ये कोई स्प्रिंट रेस नहीं है, एक मैराथन है। तो जो सही चीज़ें हैं कि एक इंसान को उसके धर्म से जोड़कर ही सारी उस, उस धर्म के अलावा भी एक वो इंसान बहुत आ, उसकी एक दुनिया है। जैसा दिल, जैसा दिमाग, जैसी ख्वाहिशें, जैसे एम्बिशंस आपकी हैं, वैसे ही इस देश की किसी भी धर्म, दूसरे धर्म की लड़की की भी हो सकती हैं।
ऑब्वियसली।
और उसको उतना ही मौका मिलना चाहिए, उसको उतनी ही आ, उतना ही स्पेस मिलना चाहिए ग्रो करने के लिए। ये और ये है, ये हक हमें संविधान देता है। तो हम क्यों ना उसी चीज़ को प्रोपेगेट करें, हम क्यों ना उसी चीज़ की बात करें कि यार ठीक है, हम एक बेहतर समाज बनने की दिशा में जा रहे हैं, नहीं बना है कोई बात नहीं है, लेकिन हम बात हमेशा एक आइडियल स्टेट की करें। तो जो आप कह रही हैं कि आ, हम खाली नाम के हैं, तो कोई बात नहीं, अभी नाम के हैं, हो सकता है धीरे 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 लोगों में ये समझ में आएगा कि यार इस धर्म से बड़ी बहुत सारी चीज़ें हैं, धर्म से धर्म से बड़ा हमारा देश है, और हमें लगता है कि अगर हम सब मिलकर काम करेंगे, सब मिलकर इसकी बेहतरी के लिए काम करेंगे, तभी हमारा जो फाइव ट्रिलियन का जो जीडीपी का जो टारगेट है वो पूरा हो जाएगा।
हम्म। ना, कुछ लोगों के जो मतलब कुछ लोगों के नहीं बोलेंगे, आपको नहीं लगता कि लोगों के परसेप्शन और लोगों के नज़रिए से ज़्यादा गवर्नमेंट का ज़्यादा रोल रहा है हिंदू मुस्लिम का? दोनों ही गवर्नमेंट बोलूँगी मैं, ऑपोजिशन वाली भी और अभी जो सत्ता में है उनकी भी।
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल। देखिए, जब गवर्नमेंट के साथ साथ में एक जो दूसरा इंस्टीट्यूशन है, गवर्नमेंट तो एक इंस्टीट्यूशन है ना आपकी डेमोक्रेसी का, वो सबको रूल कब से करने लग गया। इस गवर्नमेंट में सबसे ख़राब बात ये हुई कि जो आपके इंस्टीट्यूशंस थे, ब्यूरोक्रेसी और मीडिया, इसके साथ में तीसरा जो जुडिशरी है, इन तीनों पर हावी हो गया हमारा जो हमारे जो ये लॉ मेकर्स हैं। समझ रहे हो आप कि मोदी जी ही सुप्रीम कोर्ट, मोदी जी ही सीबी सीबीआई ईडी चलाएंगे, मोदी जी ही मीडिया को भी कोई कुछ नहीं कह सकता है। ये चार पिलर्स इसलिए नहीं बने थे कि देखने के लिए कि मोदी जी अगर किसी का राज आ गया तो वो अपनी मनमानी कर पाएगा, नहीं, उसको कंट्रोल करने के लिए ही ये बाकी के हैं कि अब आप, आपका ऑफिसर अगर नहीं साइन करेगा, नहीं करेगा तो इस देश में नहीं हो सकता। आपका चीफ सेक्रेटरी अगर नहीं शामिल होगा आपके कुकर्मों में तो आप नहीं कर सकते हो कोई काम। सीबीआई ईडी अगर रिफ्यूज़ कर देगा कि हम पर पॉलिटिकल प्रेशर बना रहे हैं आप, तो आप नहीं कर सकते हैं कोई काम, कैसे आप गिरफ्तार करवा लेंगे। लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये हुई कि हमारे इस गवर्नमेंट ने सारे इंस्टीट्यूशंस को अपने कब्जे में रखा, उसको दबाने की कोशिश की और उसके हिसाब से मीडिया को बोला भाई तुम ये हिंदू मुस्लिम चलाओ एजेंडा, ठीक है। पुलिस को बोला भाई तुम ये जितने पत्रकार ये इस तरह की बातें कर रहे हैं इनको जेल में डालो, ये सिद्दीक कप्पन मुस्लिम है इसको जेल में डालो। कुछ निकला?
वो आदमी दो साल तक जेल में रहा, कुछ निकला, कुछ नहीं निकल के आया, कोई बात नहीं थी, फर्जी में उठा के उसको डाल दिया था। तो अब आप सोचिए कि इस देश में कैसे कंट्रोल किया, मीडिया कंट्रोल किया इन्होंने ज़बरदस्ती, सीबीआई ईडी को कंट्रोल किया ज़बरदस्ती, जुडिशरी में अब, अब कि आप देख लीजिए कितने सारे इल्ज़ाम लगते ही रहते हैं जुडिशरी जो है इनके, जैसे मुझे याद आता है एक बहुत फ़नी interview हुआ था हमारा, बीजेपी के एक विधायक हैं, तो उनसे जब मैंने पूछा कि मैंने कहा कि वो कह रहे थे कि राम मंदिर बना बीजेपी का, तो हमने कहा राम मंदिर तो सुप्रीम कोर्ट का ये था, तो बोले कि पॉलिटिकल विल चाहिए होता। मैंने कहा फिर वही बात, तो मैंने कहा इसका मतलब आप ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की सरकार के इशारे पे काम कर रहा है? तो बोले कि नहीं। तो मैंने कहा फिर आप कैसे कह सकते हो ये बात कि राम मंदिर ये बनवाया है गवर्नमेंट ने, ठीक है।
लेकिन लोगों के दिमाग में तो यही परसेप्शन बनाया गया।
ये ये कितना गलत परसेप्शन परसेप्शन है कि सुप्रीम कोर्ट मोदी जी के अंदर काम करता है और ये लोग खुश हो रहे हैं ये जान करके कि ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन ऐसा अगर ये हो रहा है तो ये मुझे लगता है कि एज अ सिटीज़न आपको सोचना चाहिए कि जो तीन पिलर्स आपके और बाकी बचे हुए हैं ना, वो आपको प्रोटेक्ट करते हैं, वो आपके लिए ही बने हुए हैं, लेकिन उनका अगर मिसयूज़ हो रहा है तो ये आपके लिए बहुत ख़तरनाक है, आने वाले वक्त के लिए बहुत ख़तरनाक है।
अभी जो चुनाव हुए हैं तो लोग यही बोल रहे हैं कि अभी चुनाव जो हुए हैं अयोध्या में, वहाँ पे बीजेपी हार गई, तो लोग बड़ा उस पर ट्रोलिंग चल रही है कि कैसे अयोध्या वासियों के लिए ट्रोलिंग चल रही है।
जी।
सो आपका उस पर क्या कहना है कि क्योंकि आप ग्राउंड रिपोर्टिंग भी करते हैं, तो क्यों ऐसा क्यों हुआ जो बीजेपी हार गई वहाँ?
जी। देखिए, मंदिर बनवाने से देखिए उनका बहुत, बीजेपी का बहुत बड़ा एजेंडा था ये मंदिर बनवाना, बहुत आंदोलन हुए इसके लिए। उन्होंने पूरी उनकी राजनीति ही जो है 1992 के साथ में जो रथ यात्रा के साथ में राम मंदिर का मुद्दा उठा करके चमकाई गई थी। तो अब वहाँ पर क्यों हार गए उसके बहुत सारे कारण हैं। उनमें से कोई कहता है कि टिकट सही नहीं दिया गया था, लल्लू सिंह को नहीं देना चाहिए था टिकट। कोई ये कहता है कि वहाँ पर जो घर लोगों के तोड़े गए उससे बहुत नाराज़गी थी। मैंने एक रिपोर्ट की थी, वहाँ पर यह था कि सोलर पावर प्लांट लगाने के लिए बहुत सारे परिवारों को बेघर कर दिया गया है, वो लोग टेंट में रह रहे हैं, वो लोग उनको जहाँ पे ज़मीन दी गई है मुआवजे की, वो बहुत उसमें बहुत गड्ढा है, उसमें रह नहीं सकते हैं, मतलब वो इतना गड्ढा है कि उसमें पैसे, उसमें इतनी मिट्टी लगेगी कि उनके पास पैसे नहीं है, मुआवजा नहीं दिया गया है बहुत सारे दलित परिवारों को। तो ये इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं और I am sure कि बीजेपी की पार्टी के और बाकी के लोग क्यों जीते, वो क्यों हारे, ये सब चल रहा होगा।
हम्म।
लेकिन जो बेसिक चीज़ है वो ये है कि आप जीतते हो इसी से कि जब आप वोट दे करके आओगे तो ही वहीं से डिसाइड होगा कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। सिंपल सी बात यह है।
और वो वहाँ की जनता ने, अयोध्या की जनता ने इस हिंदुत्ववादी राम मंदिर और इस तरह के एजेंडे को नकार दिया है। वहाँ पर आई थिंक बहुत सारे उसके रीजंस हो सकते हैं, लेकिन ये जो ये है ना कि जो कोर बात थी वो यही कि ये मंदिर बन जाएगा, सब अपने आप राम राम करके चले जाएंगे, सब गए।
हम्म।
मेरे घर वाले भी खुश थे, बाकी लोगों भी घर वाले, मेरे आसपास बहुत लोग खुश थे, लेकिन उस पर कब तक आप राजनीति करोगे? मतलब आ, मुझे लगता है कि ये एक एक हिस्ट्री है, आ, एक हिस्ट्री बन गई वहाँ पर कि ये सब करने के <laughs> बावजूद अगर आप हार गए हो तो आपको सही में सोचना चाहिए कि क्या देश के लोगों को मिला जुला कर चल चलाने की कोशिश कर करके देख लीजिए एक बार, शायद वो बेहतर तरीका हो गवर्नमेंट करने का।
ओवर कॉन्फिडेंस भी था वहाँ पे।
देखिए ओवर कॉन्फिडेंस वही नहीं है, तो पूरे देश में था। अब की बार 400 पार <laughs> तो वो हो रहा था। लेकिन जो भी लोग ग्राउंड पे थे, चाहे मैं रहा हूँ चाहे कुछ लोगों में, तो इस बार कम जा पाया, लेकिन जो भी था उसको सबको मालूम था। अमेठी में मैं गया था, मुझे मालूम था कि वहाँ से स्मृति ईरानी हार रही हैं। लेकिन समस्या ये है ना कि इस बार हिम्मत नहीं पड़ रही किसी की कहने की।
अच्छा, इसका वो जो जो गवर्नमेंट जो मीडिया की जो वो थे आ, क्या कहते हैं जो पहले से बना के रखते हैं, टर्म याद नहीं आ रहा, polls, polls, Exit poll भी चार सौ पार दिखा रहे थे।
ओपिनियन polls, exit polls. देखिए अब आपने दू, दूसरी चीज़ छेड़ दी है, तो उसको हमेशा एग्जिट पोल पर यकीन नहीं करना चाहिए। जो स्मार्ट इन्वेस्टर्स हैं वो पहले पैसा निकाल लेते हैं अपना। वही हुआ इसमें कि एग्जिट पोल आए और जिनका इन्वेस्टमेंट था अच्छा खासा, उन लोगों ने जैसे ही मार्केट बूम किया फटाक से अपना पैसा निकाल लिया और वो वापस आ गए।
हम्म।
और फिर उसके बाद सरकार, जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन सरकार का ये हाल रहा, कोalition गवर्नमेंट बनी और सबका पैसा बुरी तरह से डूबा। तो ये सब हाइप बनाने के लिए की जाती हैं। इनमें से कुछ ऐसे भी दैनिक भास्कर का मुझे लगता है सबसे बढ़िया और सबसे क्लोज ओपिनियन पोल था। तो या तो दैनिक भास्कर को आई मीन उनका आकलन सही था या फिर आई थिंक पता नहीं वो तुक्के में आई डोंट, आकलन उनका मुझे लगता है कि सही था। तो ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से वो गलत थे। हाँ, ये मीडिया जो गोदी मीडिया इसको कहते हैं, उन्होंने अपना खूब चार सौ पाँच, पाँच सौ भी सीट दे दी होगी, मुझे कोई हैरानी नहीं होगी।
हाँ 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 हाँ।
<laughs> जी।
तो आ, लेकिन जो दूसरी गवर्नमेंट थी उन्होंने जो उनकी निन्यानवे वोट, निन्यानवे जो सीट आई हैं वहाँ पे तो उन्होंने अलग ही एक लोगों को गलत झांसा नहीं देना बोल दिया कि आठ हज़ार रुपये आ जाएंगे आपके जिस दिन आ, वो वो आएगा, रिजल्ट आएगा।
हम्म। आठ हजार तो फिर भी सह ले आदमी, पंद्रह लाख कैसे?
<laughs>
पंद्रह लाख वाला ज्यादा आई थिंक बड़ा धोखा था। <laughs> उनकी सरकार तो बनी भी नहीं। तो देखिए ये चुनावी वादे आई थिंक
नहीं, मैंने ये देखा था लखनऊ में, बता रही हूँ, लखनऊ में बेचारी जो मुस्लिम लेडी थी वहाँ पहुंच गई ऑफिस पे।
नहीं नहीं आ, मैंने भी देखा है वो, मैंने भी देखा है वो, जी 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 मैं मैंने भी देखा है उस तरह की चीज़ें। देखिए फिर वही बात कि पंद्रह लाख को लेकर के भी बहुत सारे पिछले दस सालों में लोग यही सब करते रहे। तो मुझे लगता है कि चुनावी वादे तो चुनावी वादे हैं, इसलिए इनको चुनावी वादे कहा जाता है कि तो हवा हवाई हैं, आज होगा कल नहीं होगा। अब जो मोदी जी ने किए हैं वो अब तो गवर्नमेंट में वो नहीं आए तो आठ हज़ार तो उनका छोड़ दीजिए, लेकिन ये गवर्नमेंट में आए हैं तो इन्होंने जो वादे किए हैं अपने वो पूरे कर दें तो वो आई थिंक ज़्यादा बढ़िया होगा। तो इसमें रोक लगना चाहिए, मुझे लगता है कि इसका इस पर कुछ ना कुछ होना चाहिए कि चुनावी वादे अगर आपने कर दिए तो जीतने के बाद आपको पूरे करने होंगे, ऐसा कुछ करना चाहिए।
बढ़िया कोई साइन करवाने चाहिए।
हाँ, कुछ कुछ होना चाहिए <laughs> क्योंकि ऐसे बोल के और निकल लेते हैं वो ठीक नहीं है। स्मार्ट सिटी आप बताइए क्या हुआ, स्किल इंडिया का क्या हुआ, आत्मनिर्भर भारत का क्या हुआ।
स्मार्ट सिटी में क्या, हाँ स्मार्ट सिटी में आपकी भी एक वीडियो बनाई है।
मैंने बिल्कुल वीडियो बनाई है और मैं बाकी स्मार्ट सिटीज़ का भी सोच रहा हूँ। मैंने बनारस के स्मार्ट सिटी का वीडियो बनाया, मैंने अभी गोवा के पंजिम का स्मार्ट सिटी का वीडियो बनाया, और भी बहुत सारे स्मार्ट सिटीज़ हैं जिनको
तो बनारस में बन नहीं रहा क्या?
अभी दो दिन तीन दिन पहले की बात है ये, जब पहली बारिश में पूरा बनारस भरा पड़ा है, ठीक है।
हाँ हाँ
और अब स्मार्ट सिटी में ऐसे होगा क्या, घरों में लोगों घर घर में पानी घुसा हुआ है।
ऐसे तो गुड़गांव भी स्मार्ट सिटी है, लेकिन वहाँ तो पानी पूरा भर जाता है।
गुड़गांव बिल्कुल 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 बुरा हाल है गुड़गांव का। गुड़गांव का इंफ्रास्ट्रक्चर मुझे लगता है कि इंडिया में सबसे घटिया है, कि सबसे ज़्यादा वाटर लॉगिंग यहीं पर होती है पूरी दिल्ली में।
बिल्कुल वहीं होती है।
अब देखिए ये आप अलग उसमें जा रहे हो कि क्योंकि एक समय पर हम सब जानते हैं कि दिल्ली में 800 झीलें हुआ करती थी, 800 झीलें।
हाँ। हम्म हम्म हम्म,
आज आप अठारह खोज के दिखा दीजिए मुझे। तो जब झीलें नहीं हैं तो जो पानी बह के आएगा वो जाएगा कहाँ?
कहाँ जाएगा?
आपने उसको पाट दिया, अब पानी तो कहीं तो जाएगा, तो वहीं मिंटो रोड के नीचे वो भर जाती है सड़क सीधे। और यहाँ पर सब मीम चलते हैं कि केजरीवाल का झीलों का शहर।
एयरपोर्ट तो वैसे काफ़ी बना दिए गवर्नमेंट ने।
देखिए मैं वही कह रहा हूँ ना कि जैसे ही आ, कोई भी गवर्नमेंट होती है, जिस तरह की हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, रिक्वायरमेंट्स बढ़ रही हैं, इकॉनमी बढ़ रही है, वैसी वैसी आप उस तरह के आप स्टेप्स लेते चलते हो, और वो हमारे लिए आप नहीं ले रहे हो, वो आप हमारे लिए नहीं ले रहे हो, ठीक है।
हाँ। हम्म।
आप आप बताइए कितने परसेंट जो जनता है हमारे देश की वो एयरपोर्ट एयर एयर ट्रैवल करती है?
अच्छा। अब तो काफ़ी हो गई है।
चार पाँच होगी, चार पाँच चार पाँच परसेंट, मुझे लगता है ज़्यादा ही बता रहा हूँ मैं।
जब दिल्ली के एयरपोर्ट पे जाते हैं तो बस भीड़ ही दिखती है।
नहीं, लेकिन आपके <laughs> देखिए ये अच्छी बात यही है कि क्या होता है कि हमारे हमारे जो आपके एक्सपीरियंसेस हैं उनसे देश नहीं चलता है।
वही बात, हाँ हाँ। करेक्ट है।
और कि जैसे कम सुन सुन लेते हैं कई बार कहने के लिए यार कि हमारे यहाँ तो दलित बहुत, हमने तो उस दलित को जानता हूँ जिसके पास बहुत पैसे हैं, ठीक है। तो इससे ये नहीं हो जाता कि सारे दलितों के पास में बहुत पैसे हैं और वो गरीबी नहीं है उनमें और उनका आरक्षण ये कर देना चाहिए वो कर देना, इस तरह के तर्क आते हैं। तो मेरा जो कहने का मतलब ये है वो ये है कि एक्सेप्शन को रूल नहीं बना सकते हैं। तो आपका भीड़ देखना एक्सेप्शन है, लेकिन वो हमारे यहाँ का एक परसेंट भीड़ भी <laughs> एक करोड़ कितना होगा, बीस लाख <laughs> अगर एक सौ बीस करोड़ की हमारी पॉपुलेशन है तो।
हाँ। तो मतलब कि जो छोटी सिटीज़ है उनमें शायद ही बहुत कम लोग ट्रैवल करते
देखिए, हम मैंने कहा ना आपको कि जो हमारे अगर पाँच परसेंट से कम पॉपुलेशन हमारी एयर ट्रैवल कर रही है तो अब आप समझ जाइए कि उसमें तो मुझे लगता है कि वो भी बहुत ज़्यादा होता है, वो भी बहुत ज़्यादा होता है।
हम्म।
लेकिन फिर भी आप ये सोचिए कितना आप कितने और एयरपोर्ट्स बनाने की ज़रूरत है आपको, कितने और एयर फेयर को कम करने की ज़रूरत है।
अब बात करें अगर हम दिल्ली घोटाले की,
हम्म।
मैं आपका क्या नज़रिया?
दिल्ली शराब घोटाले की बात कर रही हैं आप?
जी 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 बिल्कुल।
मैंने अभी दिल्ली शराब घोटाले को ढंग से पढ़ा नहीं है, लेकिन तो उस बारे में अभी कमेंट करना थोड़ा सा मुझे लगता है कि वो ठीक नहीं होगा। लेकिन जहाँ तक बात यह है कि अगर हम टाइमिंग्स की बात हम लोग कर सकते हैं कि जिस तरह से केजरीवाल को चुनाव के टाइम पर रखा गया, कि जिस तरह से उनका केस बेला भाटिया के पास में गया था, जो एक सुप्रीम कोर्ट की जज हैं, इंपॉर्टेंट केसेस बहुत सारे उनके पास में गए, तो उससे एक, एक ये चीज़ तो बहुत साफ है कि बीजेपी गवर्नमेंट जो दिल्ली सरकार है उसको डेलिबरेटली टारगेट कर रही है और उनको रखना चाहती है, जेल के भीतर रखना चाहती है। आपके, आप इस पर बात कर सकते हैं कि जो घोटाले हुए हैं उनके, उनकी क्या वजहें हैं, क्या-क्या चीज़ें हुई हैं, लेकिन इस तरह से अपोजिशन को जेल में डालना चुनाव से जस्ट पहले, वो पूरी तरह से दिखाता है कि हाँ, नहीं, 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 सिटिंग सीएम होगा कोई भी सीएम हो, अगर आपने गलत किया है तो आप, आप जाइए जेल, आपको जाना चाहिए।
सिटिंग सीएम को डालना थोड़ा सा। हम्म।
लेकिन अब उनके ऊपर केस कौन सा लगा? पीएमएलए का केस लगाया उन्होंने, मनी लॉन्ड्रिंग का केस लगाया हुआ है, ऐसा केस लगा था। ये, ये समझ लो किसके ऊपर लग, सिद्दीक कप्पन के ऊपर भी यही केस लगा था। ये ऐसे केसेस हैं कुछ जो जिसमें आपको भी डाला जा सकता है, मुझे भी डाला जा सकता है, किसी को भी डाला जा सकता है, और इस पर आपकी जमानत मिलने में बहुत दिक्कत होती है। तो जानबूझ करके ऐसे केसेस में डाला जाता है आपको जहां पर आपकी जमानत लेट हो। इस तरह हेमंत सोरेन को, झारखंड के मुख्यमंत्री को डाल दिया आपने जेल में, सेम तरह का केस उनके ऊपर भी। तो ये
इसमें कुछ लोगों का ये भी कहना है कि थोड़ा डोमिनेटिंग ज़्यादा हो गया है।
नहीं, वही मैं कह रहा हूँ कि जब आप इंस्टीट्यूशंस को अपने तरीके से चलाने की कोशिश करते हो, आप ये सोचते हो कि ये हमारी प्रॉपर्टी है और तुम इस पर ही, तो आप ये भी आपको याद रखना चाहिए कि कल को आपकी गवर्नमेंट अगर मान लीजिए नहीं रही तो आप, आप फिर इस हालत में नहीं रहेंगे बोलने की कि यार आप क्यों कर रहे हो हमारे साथ में, क्योंकि आपने उस, उस वो मर्यादा जो है ना वो लांग दी है कि यार हम अपनी मर्जी से चलाएंगे इसको, पपेट बना के रख देंगे सारी गवर्नमेंट।
हम्म।
मुझे तो तरस आता है, सही में बता रहा हूँ मैं।
बट यहाँ पे जो एक कम सीट आई है तो थोड़ा सा तो मोरल डाउन हुआ होगा गवर्नमेंट, जो उससे पहले जो इतना ज़्यादा डोमिनेटिंग नेचर था गवर्नमेंट का जो दिखा रहे थे।
हम्म। देखिए, ये तो होना ही था, ये होना ही था और आगे और हालात ख़राब होने वाले हैं। और ये बहुत अच्छी बात है, बहुत राहत की बात है पूरे देश के लिए कि एक जो एक मनमानी चल रही थी गवर्नमेंट की, वो अब उस कॉन्फिडेंस के साथ में मनमानी नहीं करेंगे। मतलब आप सब बॉडी लैंग्वेज भी हम लोग देख रहे थे जब वो शपथ ग्रहण समारोह हो रहा था, उसके बाद भी हम देख सकते हैं कि अब वो चीज़ नहीं है कि आप आप कोलिशन गवर्नमेंट पे हैं, आपको पता है कि आपकी सरकार कभी भी गिर सकती है, दूसरे पर सरकार ना बना पाए, लेकिन आप आपकी सरकार से समर्थन वापस लिया जा सकता है, कुछ भी हो सकता है।
जी।
तो वो जो डर है, वो डर मुझे लगता है कि हर पार्टी के लिए, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे बीजेपी हो, आम आदमी, कोई भी पार्टी हो, उसके लिए हमेशा बना रहना चाहिए। हर, मुझे लगता है हर स्टेट में कोलिशन गवर्नमेंट होती है और ये हमारे देश की ब्यूटी है, इंडियन डेमोक्रेसी की ब्यूटी है। अमेरिका में दो लोग हैं, उनमें से आप एक गोबर है, कीचड़ है, किसी चुन लीजिए आप <laughs> किसको करोगे। हमारे यहाँ तो कम से कम ब्यूटी है ना कि हमारे यहाँ तो नीतीश कुमार ने होप दे रखी है ओपोजिशन को कि भाई टेंशन मत लो, कभी भी अपन <laughs> पलट जाएंगे। <laughs> तो, तो ये और ये ये डर भी है मोदी जी के लिए कि यार ऐसा वैसा कुछ नहीं करते हैं, सबको मिला के चलते हैं।
बिल्कुल।
और फिर यहाँ पे फिर वही उस तरह की चीज़ें होती हैं कि आप आपको थोड़ा सा देखना पड़ता है, संविधान की रिस्पेक्ट करनी पड़ती है।
तो नीट एग्ज़ाम पे आपने एक वीडियो भी बनाई हुई है, तो नीट एग्ज़ाम को राहुल गांधी ने भी पार्लियामेंट में डाला था, तो आपका क्या?
जी। हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, नीट <clears throat> एग्ज़ाम में इतनी सारी चीज़ें पहली बार हुई, इतने सारे लोग फर्स्ट आए, ठीक है। फिर उसके बाद ये कहा गया कि ग्रेस मार्क्स दिए गए हैं, उनको हटवा देते हैं। फिर उसके बाद अभी ये कहा कि अब अब ठीक है, अब ग्रेस मार्क्स हट गए हैं और सारी चीज़ें ठीक हैं। चार तारीख को जिस दिन रिजल्ट आ रहा था उसी दिन आपने अनाउंस किया। एक सेंटर पे जिसमें चार पाँच या छः बच्चे जो टॉपर थे, सेम नंबर थे और वो टॉपर थे और वो बीजेपी नेता का एक स्कूल था।
जो सेम नंबर लाए, हम्म।
तो ये सारी चीज़ें जो है ये ये किस तरफ इशारा करती हैं, तो साफ साफ बताती हैं कि आपका पेपर लीक हुआ है और अगर नहीं भी हुआ है तो भी मुझे लगता है कि ये स्टूडेंट्स के भविष्य का सवाल है। मुझे याद है कि जब मैं पढ़ाई करता था तो मेरे लिए नीट एग्ज़ाम कितना कितनी बड़ी चीज़ हुआ करती थी और जिन बच्चों ने इसको क्रैक किया या फिर जो क्षमता रखते हैं, मुझे लगता है कि उन्हीं को डॉक्टर बनना चाहिए। जो बाकी जो डॉक्टर बन के करें भी क्या, जो आ, मतलब जो नहीं है उस योग्य, वो अगर कर रहे हैं, मतलब चीटिंग करके पहुंच रहे हैं। जैसे कि एक बहुत अच्छा था वो आया था नीट पीजी का एग्ज़ाम में, जो कोई लड़का था उसके मामा जी ने ही पेपर लीक करवाया था, अब उनका भांजा ही नहीं पास हुआ <laughs> पढ़ने के बावजूद।
ओ,
उसको मन तो नहीं नहीं उसको पेपर दे दिया था, फिर भी वो नहीं पास हुआ।
तो उसको नहीं कराया होगा ना।
तो अब ऐसे आ, कुछ होंगे जो पास हो गए होंगे। तो मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा खिलवाड़ किया जा रहा है हमारे देश के स्टूडेंट्स के साथ में। NEET Paper दोबारा कराए जाने चाहिए थे।
बिल्कुल।
और ये ये ऐसा होना चाहिए, ये इसके लिए सबसे बड़ी सज़ा होनी। हालांकि अभी गवर्नमेंट ने एक नया कानून बनाया है, लेकिन फिर मुझे लगता है इसके लिए बहुत बड़ी सज़ा होनी चाहिए और कम से कम ये इंश्योर ज़रूर करना चाहिए कि पेपर लीक ना हो। आप बताइए कि हमारे देश में इतनी बड़ी बड़ी बातें होती हैं, दुनिया भर का हमारा देश यहाँ पहुँच गया, वहाँ पहुँच गया, ये सब होता है। आप अभी तक फिजिकली पेपर ले जाते हो <clears throat> सेंटर में, गाड़ी में लाद के पेपर ले जाते हो, <clears throat> प्रिंट दूसरी जगह से आ, करवाते हैं आप पेपर, ठीक है, किसी प्रिंटिंग एजेंसी को देते हैं आप पेपर, ठीक है। आप आप एनटीए हैं, national testing agency, NTA paper दूसरे के यहाँ पर दूसरे एजेंसी से प्रिंट करवाता है और उसके बाद फिर वो दूसरी गाड़ी में भिजवाता है, फिर वो सेंटर पे पहुँच के कुछ दिन रखा रहता है, उसके बाद वो पेपर लोगों में बढ़ता है। कितने सारे लूप होल्स हैं, आराम से ये हो जाएगा।
लीक हो सकता है। प्रिंटिंग प्रेस वाला भी कर सकता है।
सोलह लाख कोई भी कर सकता है। प्रिंटिंग प्रेस से ही ज़्यादातर लीक होते हैं कि वहाँ के किसी एजेंसी की बंद जानकारी भर लग जाए, इस एजेंसी को ठेका मिला हुआ है, उसके बंदे को किसी को कोई मिलाया और वहाँ से आराम से पेपर निकाल लिए जाते हैं।
लीक होते हैं।
यही हो रहा है, कहीं गाड़ी से निकल जाते हैं, कहीं जहाँ पे सेंटर रखा हुआ है वहाँ से पेपर लीक हो जाता है आराम से।
हम्म।
उनके लिए तो बहुत आसान है, एक कमरा ही तो खोलना है। तो अभी भी अब देखिए, अब यूएस में या फिर यूके में बाकी डेवलप्ड कंट्रीज़ में क्या होता है, वहाँ ये सब नहीं करते हैं वो लोग।
हम्म।
उनका सिंपल सा फंडा ये है कि उन्होंने आप कंप्यूटर के सामने आप जाके बैठिए, एक क्लिक पर पेपर आपके सामने आएगा, आपने पेपर दिया, ख़त्म। और वो पूरा अपना साइबर सिक्योरिटी का वो लोग ख्याल रखते हैं कि कहीं वहाँ से पेपर लीक ना हो। और वो वहाँ पे चेंज करना भी बहुत आसान है कि अगर आप क्वेश्चंस का ऑर्डर या फिर मतलब बहुत आसान है ना आपके लिए। आपने सारे लूप होल्स एक बार में ही ख़त्म कर दिए कि ऑनलाइन आएगा भाई और हमारी एक एक्सपर्ट्स की टीम बैठी हुई है साइबर सिक्योरिटी की, ये यहाँ पे कुछ हो नहीं सकता है, कोई लीक होने का चांस नहीं है, आप यहीं पर दीजिए। लेकिन अब वही अगेन पॉपुलेशन हमारी सोलह लाख है और अभी तक बच्चों का हम पेपर ढंग से नहीं करवा पा रहे हैं और फिर विश्वगुरु कहते हैं तो फिर बेमानी लगती है बात।
क्योंकि आप अ, अभी मुझे पता चला ऑफ कैमरा कि आप यूपी से ही हैं।
जी।
तो यूपी में क्या अच्छा काम हुआ है और क्या गवर्नमेंट की तरफ से क्या?
देखिए देखिए यूपी की अगर हम बात करते हैं तो यूपी में योगी आदित्यनाथ की गवर्नमेंट आने के बाद में मुझे नहीं लगता है कि कोई बहुत ख़ास बदलाव हुआ है। कुछ चीज़ें हैं जो ख़राब हो गई हैं, जैसे कि लोगों में डर, खास करके अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों में बहुत डर है। क्योंकि आप देखिए कि जो गिरफ्तारी हुई सिद्दीक कप्पन की हुई, पत्रकार की, वो यूपी में हुई। बहुत सारे ऐसे पत्रकार हैं जिन पर केस लगाए गए। हाथरस, पहले वाला हाथरस की घटना, अभी वाले हाथरस की घटना, वो यूपी में हुई, पूरे देश में बवाल मचा, ठीक है। एनकाउंटर राज, मतलब लॉ एंड ऑर्डर की एकदम बैंड बजी हुई है उत्तर प्रदेश में।
लेकिन अभी जो रिसेंटली बाबा वाला जो केस हुआ है हाथरस वाला, उसमें तो लोगों के भी
और जी। नहीं, लोगों की गलती है, उसमें आयोजक की गलती है और उनको ध्यान में रखना चाहिए। लेकिन ये स्टेट हुआ कहाँ, ये किसकी जिम्मेदारी है ये इंश्योर करने की कि यहाँ पर भीड़ है तो यहाँ पर कुछ हो सकता है, वो किसकी जिम्मेदारी है?
हम्म।
लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी तो यूपी पुलिस की ही है ना, उत्तर प्रदेश एडमिनिस्ट्रेशन की ही है ना। तो मुझे ये लगता है कि किसी भी नेता से अगर उसकी प्रजा को, उसकी प्रजा नहीं कहूँगा, उसकी जनता को अगर डर लग रहा है तो मुझे लगता है कि ये सबसे बड़ा फेलियर है।
तो किस चीज़ का डर है ये?
मैं पत्रकार हूँ, मुझे रिपोर्ट करने में डर लगता है उत्तर प्रदेश में। मुझे नहीं मालूम कि कहीं आप रिपोर्ट, क्योंकि बहुत सारे पत्रकारों के साथ में ये हो चुका है। एक अपराधी को जो अक्यूज्ड है, ठीक है, आपने देखा हो भले आंख से, लेकिन फैसला तो अदालत ही करेगी ना। हुँ? उसके घर पर आप बुलडोजर चलवा दे रहे हो, नाम अपना प्राउडली कह रहे हो बुलडोजर बाबा। अब ये किस तरफ इशारा, ये तो वही कबीलाई राज हो गया ना। आपने किसी अक्यूज्ड पर, वो हमारे आपके साथ भी हो सकता है, ठीक है, कि मेरे पर कोई इल्ज़ाम लगा और आपने सीधा बुलडोजर से मेरा घर गिरवा दिया।
हम्म। बिल्कुल।
अरे यार, उसकी जांच तो होने दो, उसको अदालत तक पहुंचने तो दो उस केस को, उसके बाद वो वहाँ फैसला हो जाएगा तो आप तोड़ देना, जो मर्जी जहाँ से रिकवर करना हो, जो जो कानूनी प्रक्रिया है वो तो फॉलो करिए।
हम्म।
जब सरकार ने ही अन्याय को लेजिटिमाइज कर दिया है कि आपने उसको लेजिट बना दिया है एकदम से,
इलीगल चीज़ को ही लीगल बना दिया है।
इलीगल चीज़ को आप लीगल कर रहे हो, तो फिर तो मतलब रूल ऑफ लॉ रह नहीं गया, वो तो बुलडोज़र कानून हो गया आपके यहाँ। तो मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ी नाकामी है। इसको कहीं से भी मैं ये नहीं मानता हूँ कि जो ये कहते हैं कि अपराध ख़त्म हो गया, नहीं हुआ है। मैं अभी एक स्टोरी पर काम कर रहा हूँ और ना तो वहाँ पे क्राइम रुका है, ना तो वहाँ अपराध ख़त्म हुआ है, ना वहाँ पे गुंडाराज ख़त्म हुआ है, सबके सब वही हैं। बस हाँ, ये ये भी हुआ है कि भाई जात देख करके लोगों को टारगेट किया गया है उत्तर प्रदेश में, तो जातिवाद भी फैल रहा है।
अच्छा।
तो आई थिंक ये ये सब जातिवाद, धर्मवाद, इस तरह की चीज़ें जिस भी राज्य में फैलेंगी, जहाँ जहाँ बहन बेटियाँ सुरक्षित नहीं उस देश को, उस राज्य को मैं कैसे कह दूँ कि वहाँ पे सब कुछ अच्छा चल रहा है या कुछ अच्छा काम हुआ है। जब आप अपने देश के नागरिकों को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते हैं, उनको उनको डर लग रहा है रात में निकलने में, तो
नहीं, ये तो थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगी, यूपी में जैसे हमारे यहाँ भी कई जो लोग हैं वो काम करती हैं।
देखिए आप, आप मैं सबसे बड़ी समस्या ये कि अगर हम लोग जैसे ही पर्सनल एक्सपीरियंसेस पे आते हैं तो फिर मैं आपको कहूँगा कि अभी आप यहीं बैठे बैठे एनसीआरबी का डेटा खोलिए।
नहीं नहीं, मैं आपको पूरा बताऊंगी, मैं पूरा बताऊंगी कि लोग ये बोल, जैसे कि मैं आपको एक लखनऊ का पर्टिकुलर बता रही हूँ, I don't know कि और मैं और एक दो सिटी का मैं भी और बता सकती हूँ जहाँ से मैंने एक्सपीरियंस किया है कि लखनऊ में एक लेडी है, वो बता रही थी कि उन्होंने मतलब प्राउडली बोला कि मैं तो भाई बीजेपी को ही वोट करती हूँ।
<laughs> नहीं जी,
तो मैंने कहा क्यों करती हो तुम वोट बीजेपी की? तो उन्होंने बोला कि सबसे अच्छी चीज़ हो गई है कि मैं काम करके जब घर जाती हूँ दस बजे तो, तो मुझे ये नहीं लगता कि मैं जाऊँ या ना जाऊँ, पहली चीज़। दूसरी, जब मैंने कई जब हम लोग ट्रैवल कर रहे थे तो काफ़ी शहरों में ऐसा देखा कि जगह नाके नाके पे पुलिस तैनात थी। मतलब पुलिस का जो वो था, जो सेफ्टी पर्पस हम्म
मेरे इलाके में <clears throat> पिछले जब से ये इलेक्शन शुरू हुए थे आई थिंक मई से लेकर के अभी जुलाई तक में तकरीबन दो दर्जन चोरियाँ हुई हैं लोगों के घर में, डकैती हुई है।
नोएडा में।
नहीं प्रतापगढ़ में, ठीक है। अब वहाँ पर आप ये सोचिए कि इतनी ज़्यादा डकैती हो, वहाँ पुलिस घूमती रहती है। अब उसका जिम्मेदार मैं किसको मानूं? और अगर आपको लगता है कि बेटियाँ और सुरक्षित हैं उत्तर प्रदेश में तो आप एक बार एनसीआरबी का डेटा अभी उठा के देख लीजिए, पिछले एक दो साल का आपको देख के मिल जाएगा। तो अगेन कि वही कि हमारे पर्सनल एक्सपीरियंसेस से चीज़ें बेहतर होती लग सकती हैं, लेकिन जो वो कह रही हैं कि जिन्होंने कहा कि वो बहुत फियरलेसली जाती हैं, उनको मैं कहूँगा कि प्लीज़ सावधान रहिए, ये उतना अच्छा स्टेट अभी हुआ नहीं है, क्योंकि मैं नहीं कह रहा हूँ, ये वहाँ का डेटा कह रहा है, वहाँ के एफ I Rs कह रहे हैं।
जैसा कि आपने बोला कि पुलिस वहाँ घूमती रहती है और वहाँ पे चोरी हो गई, तो यहाँ हम किस तो ये मैं जानना चाहती हूँ वहाँ लैक किसने किया, पुलिस ने या गवर्नमेंट ने?
करीब दो दर्जन घर, एक दर्जन घरों की बात कर रहा हूँ मैं। ये ये अब गवर्नमेंट डिसाइड करे अगेन कि अगर चोर किसी घर में चोरी कर रहा है, उसकी जिम्मेदारी आपने किसको दी रखी है?
इसको अब गवर्नमेंट कैसे डिसाइड करेगी ये पुलिस वाला ठीक है ये नहीं है?
अब फिर अगेन पेपर लीक मत करवाइए, <laughs> अच्छे पुलिस वाले रखिए।
<laughs>
पुलिस पेपर भी लीक लीक हुआ था यूपी का, ऐसे ही लीक हुआ था कि जहाँ प्रिंटिंग प्रेस था, प्रिंटिंग प्रेस वाले को जो पेपर लीक माफिया था उसने मिला लिया था, और जो प्रिंट करने के बाद उसने जो लॉकर रखे होते हैं ना, लॉकर में पीछे से माहिर था एक चोर, उसने पीछे से नीचे से अपना काट के पता नहीं कैसे निकाल लिया पेपर वहाँ से, और सील आपकी पैक्ड है एकदम से, एकदम लग रहा है कि भाई ठीक है आपका पेपर कुछ लीक नहीं हुआ है, और वहाँ से पूरे पेपर लीक, एक लीक फोटो खींच के रख दिया उसमें, क्या दिक्कत है, हो गया लीक।
ये बात सही। अच्छा।
तो फिर अब अगेन मतलब कहने का मतलब वही है ना कि सिस्टम के सुधारने की, चाहे सिस्टम के अंदर हो सिस्टम के बाहर हो, वो जिम्मेदारी सरकार की है।
हम्म।
अगर वो अपना चीज़ें सही नहीं करते हैं तो वो अल्टीमेटली
आपको क्या लगता है किसका राज, क्योंकि गवर्नमेंट काफ़ी चेंज हुई है यूपी में, तो किसका राज सबसे बढ़िया था?
जी देखिए, मैं सबसे बढ़िया राज तो उसका होगा जिस दिन हमारे यहाँ सही में लोकतंत्र आ जाएगा, ठीक है, जनता का राज जिस दिन होगा, स्वराज जिसको बोलते हैं, वो सबसे बढ़िया दिन होगा। और उस दिन का इंतज़ार है कि कब होगा वो, कि हमें पुलिस वालों से डर नहीं लगेगा, हमें अपराधियों पर डर नहीं लगेगा, हमें वोट देते समय जाते वक्त डर नहीं लगेगा कि यार अगर हम किसी और को वोट दे देंगे तो हमें पीटेगा ये हमारे यहाँ का जो ये बाहुबली नेता है।
हम्म।
तो आई थिंक ये सब चीज़ें हैं जो जो होनी बाकी हैं।
फिर भी आप मतलब किसको बेटर मानते हैं?
मैं किसी को बेटर नहीं मानता, मैं मेरा सिंपल मेरे आप किसी सरकार को भी ले लीजिए, मेरा हर सरकार से यही सवाल है और जो कहते हैं ना कि आप निष्पक्ष आप मुझसे पूछते हैं लोग आप निष्पक्ष नहीं हैं, निष्पक्ष नहीं है, तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि देखिए मेरा निष्पक्षता मुझे नहीं मालूम क्या होती है, मेरी पक्षधरता जो है वो जनता के प्रति है। मैं निष्पक्ष होने का दावा नहीं करता हूँ, मेरी पक्षधरता तय है जनता के लिए। तो कौन सा सरकार वर्कर, मायावती की गवर्नमेंट में बहुत छोटा था मैं, तो मैं उनके गवर्नमेंट को क्रिटिकली बाद में मैंने देखा, बहुत बहुत सारी चीज़ें पढ़ी, लेकिन अगेन मैं नहीं कह सकता हूँ अभी कमेंट करना ये नहीं होगा कि बस हर गवर्नमेंट के अपने प्रोज एंड कॉन्स रहे हैं, दिक्कतें रही हैं, कुछ अच्छी चीज़ें रही हैं, तो उसको इस तरह से जनरलाइज करके मैं नहीं कह सकता हूँ कि कौन सी सरकार अच्छी है कौन सी खराब है।
मायावती की गवर्नमेंट कैसी थी फिर?
कुछ अच्छा काम किया होगा तो उनको बधाई, और जो बाकी सरकारें आई उस काम को आगे बढ़ाएं, और जो भी सरकार आएगी वो कोई भी हो सरकार, ठीक है, उस सरकार के साथ चलने वाले पत्रकारों से मुझे बहुत दिक्कत है। अगर आप पत्रकार हैं तो पत्रकारिता का धर्म यही है कि आपको आलोचना कायदे से करनी चाहिए, ग्राउंड पे जा कर के करनी चाहिए। और ये ज़्यादा मुझे अब इशू तब होता है, मतलब इससे इससे मुझे बहुत ऐतराज़ है कि लोग जो तो यहाँ पर स्टूडियो में बैठ करके लोग जो एक्सप्लेनर वीडियोस के नाम पर अपना एजेंडा थोपते रहते हैं लोगों को, चाहे वो लेफ्ट का हो चाहे वो राइट का हो, उनको जर्नलिज्म सीखने की ज़रूरत है।
किसी पर्टिकुलर टॉपिक को लेके।
उनको जर्नलिज्म सीखने की ज़रूरत है, लोगों के बीच में जाने की ज़रूरत है, ताकि सरकार के लिए, गवर्नमेंट के लिए ये बहुत मुश्किल हो जाए डिनाई करना कि हाँ यार ये चीज़ यहाँ पर नहीं हो रही है। और दूसरी, व्हाट अबाउटरी से बचना चाहिए कि यहाँ पर ये हुआ तो तुमने नहीं बोला, वहाँ पर ये हुआ तो तुमने बोला, ठीक है। ये एक पत्रकार हर घटना कवर नहीं कर सकता, लेकिन अगर एक पत्रकार एक घटना की बात कर रहा है, उसमें वो न्याय दिलाने की बात कर रहा है, तो मुझे लगता है कि उसके एफर्ट्स को सराहे जाने की ज़रूरत है। वो नहीं कर रहा तो आप करवा लीजिए, अपने जो फेवरेट पत्रकार हैं उनसे करवा लीजिए, वो कर ही रहे हैं। सारी घटनाएं कवर हों, हम तो ये चाहते हैं। मतलब मेरे पास तो पचास हाथ पैर होते तो मैं सारी घटनाएं कवर करता।
डिजिटल जो डिजिटलाइजेशन हुआ है उसको जर्नलिज्म ने में कैसे चेंज किया? डिजिटलाइजेशन जो मतलब सोशल मीडिया पे क्विक वाली जो जा रही है,
देखिए, अगर नहीं क्विक वाली पर बात हम अब बाद में आते हैं। पहले अगर अगर सोशल मीडिया नहीं होता तो मेरे अंदर वो हिम्मत नहीं आती कि मैं News18 छोड़ करके या फिर Aaj Tak या टाइम्स ऑफ इंडिया जैसे ग्रुप छोड़ करके मैं अपना यूट्यूब चैनल शुरू करता और हम लोग यहाँ पे बात कर रहे होते। तो वो हिम्मत, वो एक ऑप्शन, वो decentralisation of media, decentralisation of opportunities, वो तो सोशल मीडिया ने हमें दी। अब उसका हम कैसे इस्तेमाल करते हैं उस पर अलग बातचीत हो सकती है। लेकिन हाँ, ये एक चीज़ ये हुआ कि अगेन कि लेट्स से कि बहुत सारे पहले जो जर्नलिस्ट थे उनके जान पहचान के लोग या जो बहुत अच्छे भी थे, बहुत सारे अच्छे लोग भी आए, लेकिन उनको बहुत मौका बाद में मिला। बहुत सारे ऐसे पत्रकारों को मैं जानता हूँ जिनको बहुत बाद में मौका मिला, जिनके पॉलिटिकल ये कनेक्शंस नहीं थे, उनको बहुत बाद में मौका। लेकिन कम से कम ये है कि मेरे जैसा बंदा जो जब मैंने जब तक मीडिया में काम किया अपनी शर्तों पर काम किया, कोई गॉडफादर नहीं, कोई कुछ नहीं, लेकिन जब तक भी काम किया अपनी शर्तों पर काम किया, और फिर छोड़ने के बाद जो हौसला आया कि यार मैं आपको दिखाऊंगा कि मीडिया क्या होता है, जर्नलिज्म कैसे होता है, ठीक है।
इसीलिए छोड़ा गया आपने?
ये तो ज़्यादातर यही होता है कि आप फ्रस्ट्रेशन में ही छोड़ते हो अपने बॉस से परेशान होकर के।
हम्म।
<laughs> तो वो कहते हैं ना कि जैसे मुझे बोला किसी काम के लिए तो मैंने कहा ठीक है सर चाय पी के आता हूँ। तो अभी तक मेरे लौटने का वो लोग इंतज़ार कर रहे हैं। <laughs> तो आई थिंक अच्छा ये एक चीज़ ये भी है कि जैसे जब आप मिनिस्ट्री में का, काम कर रहे होते हो तो बहुत सारे लोग पत्रकार आए भी जो उन्होंने कहा कि हमें निकाल दिया गया, जैसे रवीश कुमार हुए, बहुत सारे पत्रकार कि हमको निकाल दिया गया तो अब मैं ये करूँगा वो करूँगा। मेरे साथ वो केस नहीं था। मुझे जब काम करने का तरीका नहीं पसंद था तो ये मेरे पत्रकार साथी आपको बता सकते हैं कि तो मैंने वहाँ पर अपनी मर्ज़ी से ही किया और, और नौकरियाँ छोड़ी, जानबूझ करके छोड़ी, क्योंकि वो होता नहीं कि नाखून कटा करके शहीद होने वाली बात, तो वो मेरे साथ नहीं रहा कभी भी कि मैंने अपनी शर्तों पर काम किया जब तक मन किया, नहीं किया तो फिर उसके बाद अभी भी मैं शर्तों पर काम करता हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने ग्राउंड रिपोर्टिंग करनी बंद कर दिया और वो बोलते हैं भाई साहब पैसे नहीं हैं, ग्राउंड रिपोर्टिंग में पैसे कहाँ से आएंगे, आप देंगे मुझे पैसे ग्राउंड रिपोर्ट करने की। मैं उनसे कहता हूँ आप ग्राउंड रिपोर्ट नहीं कर पाएंगे, आपको अगर पैसे भी दे दीजिएगा आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ग्राउंड रिपोर्ट करने के लिए जो आपको आ, जो जो पेशेंस चाहिए होता है आपके अंदर, जो डेडिकेशन चाहिए होता है धूप में जाने का, बाढ़ में जाने का, बर्फ़ में जाने का, वो आपके अंदर है नहीं।
हम्म।
आपको चाहिए एकदम बढ़िया अच्छा सा कमरा, उसके अंदर बैठ करके आप ज्ञान देते रहिए।
रूम में बैठ
तो वो उस तरह के जर्नलिज्म से मुझे बहुत परहेज है कि आप अगर आपके पास डिजिटल मीडिया आ गया है, ठीक है, तो आप क्या कर रहे हो, ये मोदी राहुल, मोदी राहुल, ये वो, ये दुनिया भर का वो जो ट्रेंडिंग टॉपिक है, आप क्या कर रहे हो, आप ट्रेंडिंग फॉलो कर रहे हो न्यूज़। आप क्यों नहीं समझते हो कि आप मतलब being journalist I take pride in this that I I am covering a certain report for the first time, I take pride in that. भले उस पर आज भी मेरे बहुत सारे ऐसे वीडियोज जिन पे दस हज़ार व्यूज़ दिखेंगे आपको, पाँच हज़ार व्यूज़ दिखेंगे, लेकिन मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मुझे उससे फ़र्क पड़ता है कि मैंने वो सही ढंग से कवर किया कि नहीं। मेरी जो आ, जो डेडिकेशन है, मेरा जो कह सकते हैं कि जो जिम्मेदारी है, वो सिर्फ और सिर्फ रिपोर्ट कवर करने तक है, उसके लिए पूरा डेडिकेशन है मेरा।
बिल्कुल।
उसके बाद वो वीडियो वीडियो व्यूज़ कितने हैं वो मेरी जिम्मेदारी थोड़ी है, वो एल्गोरिदम नहीं पुश करेगा, आपको नहीं पसंद आ रहा है, या फिर मैं जैसे गोवा के वीडियोज़ बना रहा हूँ, ठीक है, या मणिपुर का मैंने वीडियो बनाया, तो इन इन सब पे ऐसे दस बीस हज़ार तीस हज़ार व्यूज़ आते हैं, क्योंकि पॉपुलेशन कम है, लोग कम होते हैं, कम खोज पाते हैं, क्योंकि मैं रेगुलर कंटेंट नहीं बना रहा हूँ। लेकिन वो चीज़ें इंपॉर्टेंट लगी मुझे, वहाँ इतने पैसे लगा के मैं उतनी जान जोखिम में लेकर के उन स्नाइपर्स के साथ में सामने जाकर रात में मैं शूट कर रहा था। स्कूटी के ऊपर गमछा डालना पड़ा था मैं मणिपुर में, क्योंकि स्कूटी का लाइट, क्योंकि आजकल वो ऑटोमेटिक उनको यू कैन नॉट ये ना स्विच ऑफ, तो उस पर गमछा डाल के बांधना पड़ा ताकि वहाँ से स्नाइपर हमें ये हिट ना कर सके।
हाँ? यस यस यस।
तो अब इस तरह के ग्राउंड जर्नलिज्म करने के बाद फिर जब आप आप देखते हो कि यार इस पर व्यूज़ नहीं आते, तो आपका व्यूज़ से ही भरोसा उठ जाता है <laughs> कि यार ये ये ठीक काम नहीं है। मतलब आप और भी जर्नलिज्म की बात कर रहा हूँ मैं,
अगर व्यूज आते हैं तो एक motivation मिलता है उसी काम को करने के में। ये तो है।
व्यूज़ से motivation नहीं मिलता आपको, मैं सही बताऊँ तो नहीं, व्यूज़ से motivation आपको नहीं मिलता है।
नहीं मिलता।
motivation आपको तब मिलता है, जैसे मैं बताता हूँ, मेरा एक वीडियो है, जो कई बार बोल चुका हूँ मैं, लेकिन एक वीडियो है मेरा, तो वो यूपी में अमेठी है, राहुल गांधी रहे सांसद इतने टाइम तक, फिर अब किशोरी लाल हैं, स्मृति ईरानी रहे, सब रह कुछ देख, देख चुके हैं। वहाँ पर एक जगह है, तो एक गाँव में गया, वहाँ पे पानी नहीं था, तो मैंने उस पर रिपोर्ट किया, रिपोर्ट करके मैंने सबको टैग वैग किया। उसके बाद क्या हुआ कि मेरी उस खबर की वजह से उन ढाई तीन हज़ार जो पॉपुलेशन थी वहाँ पर, वहाँ पर एक पानी की टंकी लग गई, साफ़ पानी की टंकी लग गई, सबके घरों में सही साफ़ पानी सप्लाई होने लगी। अब उनको चार पाँच किलोमीटर जो साइकिल चला के बच्चों को जाना पड़ता था, वो लेकर के आना पड़ता था पीपों में, तो वो सब ख़त्म हो गया।
हाँ हाँ हाँ।
तो वो मेरी एक रिपोर्ट से, अब उस रिपोर्ट पर मुझे लगता है कि आई थिंक जब मैंने लास्ट चेक किया तो एक लाख से के आसपास व्यूज़ थे, वो मिलियन में व्यूज़ नहीं है, लेकिन वो मेरे लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि उसका मैं जिक्र अभी यहाँ कर रहा हूँ।
तो वो चेंज आया है।
मेरे पास बहुत छः मिलियन पाँच मिलियन बहुत सारे व्यूज़ आए, उनका उनका जिक्र नहीं करता, उनको मैं मानता हूँ बहुत सारे ऐसे हैं कि जिनको मैं देखता हूँ यार ये नहीं करना चाहिए था मुझे। तो आई थिंक ये ऐसा काम है, ये इस तरह का काम है, ये इस तरह का जर्नलिज्म है जो मैं लीड करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि अगर कोई लोग मतलब अगेन कि अगर कोई शुरू करना चाहते हैं, लोग आना चाहते हैं, तो उनके लिए ये सबसे बढ़िया होगा। इस तरह का जर्नलिज्म करो ना यार, जिसको आप आप सोचिए कि उसमें कितना मज़ा आया होगा मुझे कि लोगों ने, जो गाँव वालों ने बोले सर इतने सालों में राहुल गांधी, उनके पहले उनके पुरखे यहाँ से जीत के जाते रहे, ठीक है,
सोर्सेज कहाँ से आते हैं आपको ऐसे कि वहाँ पे पानी नहीं है तो वहाँ जाएंगे?
ये यही तो जर्नलिज्म है।
<laughs>
सोर्सेज खोजने ही तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ना आपके लिए, तो मिल जाता है अगर आप थोड़ा सा ग्राउंड पे जा कर के मेहनत करोगे ना।
सही बात।
यहाँ ट्रेंडिंग टॉपिक खोजने में बहुत मेहनत करते हैं, एसईओ लगाने में बहुत मेहनत करती है पब्लिक, ठीक है, लेकिन अगर दो लोगों से बात कर लो यार, पान दुकान में खड़े होकर चार लोगों से बात करोगे भैया यहाँ पे क्या हेल्थ इश्यूज़ हैं यहाँ के आसपास के लोगों के, आपको वहाँ मालूम चल जाएगा भैया यहाँ पर ये है, यहाँ पर ये है, यहाँ पर ये है। आप, आपके अंदर खोजने का मादा होना चाहिए ना। आप लोकल न्यूज़पेपर पढ़ते नहीं हो, आप सीधे पढ़ते हो न्यूयॉर्क टाइम्स को ला, ला के अपने वीडियोज़ में जो एक्सप्लेनर वाले हैं उसमें डालते हो, तो कहाँ से आपका ग्राउंड टच रहेगा? उस गांव के पूरे लोगों लोगों ने, करीब सौ दो सौ लोगों ने वो वहाँ पे लोकल डीजे बुलवाया था। उसके बाद मुझे कॉल किया लोग, ये ये रोहित सर ये आपने पानी की टंकी लगवा दी है, आप आ जाइए, हम लोग यहाँ पर ये मतलब एंजॉय कर रहे हैं।
अरे वाह।
तो मैंने कहा यार मैं दिल्ली आ गया हूँ, आप आप लोग एंजॉय करिए, मैं कभी और आता हूँ। तब सोचिए कितना अच्छा लगा मुझे कि मैं सही में कुछ कर पाया अपने जर्नलिज्म के थ्रू।
हम्म।
तो
अच्छा, वो मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा जो आप रात में गए थे वो बांध के, और क्या एक्सपीरियंस रहा वहाँ?
जी देखिए, मणिपुर में आ, आप जब अभी जाओगे ना, वहाँ रात में औरतें जागती हैं। हर जगह, हर गांव में सारी औरतों का ग्रुप होगा जो एक समझ लीजिए चौराहे हैं, चौराहों के बगल में ऐसा ग्रुप में औरतें रात भर जागती हैं। वो पिछले आप मैं बताना चाहता हूँ कि पिछले एक डेढ़ साल से मणिपुर की औरतें सोई नहीं हैं। और मणिपुर की ही नहीं, कुकी एरिया के या फिर चाहे मैतेई के, कहीं की भी आप लीजिए, वहाँ की औरतें सोई नहीं हैं। क्या करती हैं वो?
उनके जो लड़के हैं, जो उनके बेटे हैं, उनके पति हैं, बूढ़े हैं, वो सब हाथों में बंदूक लेकर के वो सब गाँव का, उसको बोलते हैं विलेज प्रोटेक्शन ग्रुप। गांव के चारों तरफ जो बंकर्स बने हुए हैं वहाँ पर जाते हैं वो लोग हथियारों के साथ में गांव का सुरक्षा करने के लिए। और औरतें गांव के अंदर पूरा गश्त करती हैं, <clears throat> हर आने जाने वाले इंसान से पूछती हैं। मैं गया था, मुझसे भी पूछताछ की थी उन्होंने, सबसे पूछता, कोई भी वहाँ पर बाहर का आदमी, चाहे आप आर्म फोर्स की अगर गाड़ी होगी, बीएसएफ की होगी, तो उनको भी डर लगता है कि रात में जाएंगे तो हमें लूट लेंगे हमारे हथियार।
अच्छा।
वो हथियार हथियार रख के जाते हैं अगर किसी को जाना है तो। अगर गांव के अंदर घुसना है रात में, बहुत खतरनाक है वहाँ पर सिचुएशन। तो जब हम लोग वहाँ पे पहुँचे मणिपुर में कि आ, अब हमें कवर करना है, आप समझिए कि आ, जैसे ही आप शाम होती थी, शाम उस दिन में आपको सब कुछ ठीक लगेगा कि चलो ठीक है, ये वाला इलाका कुकीज़ का है, वहाँ नहीं जा सकते, वहाँ पर आपको पूरा बैरिकेडिंग मिलेगी और वहाँ लिखा होगा कि this is Kuki area, Meiteis are banned here, मतलब इस टाइप के बहुत सारे पोस्टर्स लगे हुए होते हैं कि मैतेईज वहाँ जा ही नहीं सकते, वहाँ मैतेई कोई कोई गया तो उसको उसका जिंदा वापस आना बहुत मुश्किल हो रखा है।
हम्म। हम्म।
ये जो ये मैंने अपनी आंखों से देखा है। Meitei products are banned here, कि मैतेई एरिया का कोई सामान भी उधर नहीं जा सकता है। तो वो और वहाँ पर ये नहीं है कि वहाँ पर कोई सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग खड़े हुए हैं, वहाँ पर गांव के लोग पहले खड़े हैं, गांव के लोग पहले खड़े हैं, वो पूरा किसी ने मुंह बांधा हुआ है, दे हैव ये सारा वेपन है उनके पास में। ये हमारे देश में हो रहा है अभी इस वक्त हो रहा है, समझिए। उसके बाद फिर आ, उनको उनके साथ में कई बार कई बार थोड़ा सा आगे, कई बार थोड़ा सा पीछे असम राइफल्स है, अगर कुकी हैं तो उनके साथ में असम राइफल्स है। असम राइफल्स के बाद में हमने बताया कि आर्मी है, आर्मी के बाद बीएसएफ है, बीएसएफ है मैतेईस के साइड में, बीच में इंडियन आर्मी है, और उसके ये तीन लेयर की सिक्योरिटी होने के बावजूद इतनी गोलीबारी हो रही है वहां पर। तो
औरतें सोती क्यों नहीं है? मतलब वो उस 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 रूट में फिर वो अपने जो घर के जो मर्द लोग हैं उनको सो वो सोते हैं और वो जागती हैं।
सो नहीं सकती ना, नहीं, कोई नहीं सोता है रात में, वहां पर कोई नहीं सोता है। एक बारी बारी से सोते हैं कि चलो दो लोग तुम सो जाओ, दो लोग हम सो जाओ, क्योंकि हुआ क्या है वहां पे, और ये मजाक नहीं है कि आपको कोई डर है, डर नहीं है, ये रियलिटी है कि बहुत सारे घरों में क्या हुआ कि दो मैतेई घुसे किसी गांव में और चार पांच कुकीज़ को मार के भाग गए, ठीक है।
ओ। हम्म।
उधर से दो कुकीज़ आए, यहाँ मैतेई इलाकों में गोलीबारी करी, एक दो की जान लेकर के भाग गए धीरे से अंधेरे में। तो this is happening in Manipur, और ये अभी अभी के हालात हैं ये। और जब मैं वहाँ पर गया, मुझे मैंने कहा कि मुझे उसको बोलते हैं विलेज प्रोटेक्शन ग्रुप से बताया मैंने आपको, तो वहाँ बंकर्स बनाए हुए हैं चारों तरफ गांव के अपने, और बड़ी बड़ी लाइट्स लगी हुई हैं, बहुत मतलब बड़े बड़े ऊपर एक इधर से लाइट है, एक उधर से लाइट है, उन्होंने अपनी तरफ लगा रखा है, इन्होंने अपनी तरफ लगा लगा रखा है, पूरा वो ऐसा कवर कर रखा है, हर गांव का यही हाल है।
हम्म। अच्छा।
हाँ, तो उस उस अगर उस आप जैसे इधर से लाइट है उधर से लाइट है, इसके बीच में गए तो आप इधर से भी मारे जा सकते हो उधर से भी मारे जा सकते हो अगर आप, आप उनके पास में इन्फॉर्मेशन नहीं है तो। बीइंग अ journalist आप नहीं जा सकते हो। अगर आपने आप यहाँ से गए तो आपको कुकीज से परमिशन लेनी पड़ेगी अगर आपको हिली एरिया में जाना है तो। हिली एरिया से मैं बता रहा हूँ, हिली एरिया से अब अगर आपको मैतई गांव में आना है तो वहाँ से परमिशन लेनी पड़ेगी।
परमिशन कैसे लेते हैं?
यहाँ के मैतई लीडर को वायरलेस है उनके पास में, वायरलेस पे आपको इन्फॉर्म करना होगा कि ये बंदा journalist है और ये वहाँ से नीचे आ रहा है इस ग्रुप में। तो ये सबसे पहले आप बताओगे, जैसे वहाँ से आ रहे हो कुकी एरिया से तो आपको असम राइफल्स को बताना पड़ेगा, असम राइफल्स बताएगा आपको आर्मी को, आर्मी बताएगा बीएसएफ को, बीएसएफ बताएगा मैतई को। तो फिर यहाँ से जब अरेंजमेंट हो जाएगी तभी आपको वहाँ से आने दिया जाएगा, otherwise you will be shot. तो ये है सिचुएशन वहाँ पर, वहाँ पर कोई मूव नहीं कर सकता। जब रात में ये हुआ कि मैंने कहा यार मुझे ना कुछ देखना है, रात में देखना है कि रात में कैसे होता है, तो उनका सर बहुत खतरनाक है और अभी कल ही यहाँ पर फायरिंग हो रही थी।
हम्म।
जैसे ही आ, मैं वहाँ पे पहुँचा तो मैं देखा कि पूरा बहुत सारे लोग इतने बड़े बड़े हथियार लेकर के, और किसी के पास डबल बैरल थी, किसी के पास ऑटोमेटिक था, किसी के पास आ, बड़ा सा चाकू था, वो वो लोग ट्रेडिशनली यूज़ करते हैं। तो मैं वहाँ पे जब पहुँचा तो मैं लोगों से मिला और लोगों ने बहुत सारी चीज़ें बतानी शुरू की कि सर ये हो रहा है। सब वहाँ दोनों पक्ष से आप मिलोगे, दोनों अपने आप को विक्टिम बताएंगे। तो अब उनमें से और दोनों की बातें आपको सही हैं, ऐसा नहीं कोई फैक्चुअली मतलब करेक्ट नहीं लगेंगी। वहाँ बड़ा मुश्किल है ये डिसाइड करना आपके लिए, बहुत मुश्किल हो जाएगा कि आप किसके साथ में हैं, आप किसका दर्द आप समझें और किसका ना समझें।
क्या? ना समझ।
तो वहाँ पे जब मैं पहुँचा तो मैं देखा कि एक आ, मतलब एक नाली थी, नाली के बाद में उन्होंने लाइट्स लगा रखी थी अपनी तरफ से, उन्होंने अपनी तरफ से लगा रखी थी। तो जो रास्ता रास्ता था वो कच्चा रास्ता था, मैं कच्चे रास्ते पे चल रहा था, तो मेरा पैर एकदम बिल्कुल ऐसे आवाज़ आई, मैं नीचे देखा तो दो लोग ऐसे लेटे हुए थे बिल्कुल। मैंने कहा अरे यार अंधेरे, और लाइट हम जला नहीं सकते <laughs> लाइट जलाने का मतलब है कि वहाँ से फायर आ सकता है, ठीक है, उनको मालूम चल जाएगा आपकी लोकेशन क्या है, और फटाक से वहाँ से शूट कर दिया।
हाँ। हम्म।
तो मैं चलते हुए जा रहा था और पैर मेरा एक के उस पर पड़ गया, बड़ा सा चाकू ले रखा था उसने। तो फिर उसने बोला सर मेरा भी ये चाकू दिखाई, तो मैंने उसका शॉट लिया था बल्कि, ठीक। तो हाँ वो चाकू, फिर उसके बाद वहाँ से अंदर गया तो बोला सर हमारे पास कुछ नहीं। मैंने कहा डबल बैरल क्या करोगे इससे, कुछ नहीं। बोला सर उनके पास बहुत हथियार है। मैं तो ये ग्रुप कह रहा था कि कुकीज़ के पास में हथियार, आ, ये अगेन इस पर हम आएंगे, पहले ये मैं आपको बता दूं कि मैतई जो है उन्होंने तो बीएसएफ का हथियार लूट रखा है ना।
ये हथियार कहाँ से सप्लाई हो रहे हैं?
आप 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 लोग यहाँ न्यूज़ कहाँ मिलती है ये सब चीज़ें, आप पूछिए, आप देखिए कहीं ना कहीं होगी न्यूज़, आपको अगर कवर करोगे तो बीएसएफ का हथियार लूट लेते हैं मैतई वाले।
ओ।
वहाँ बीएसएफ पहले, मतलब देश में ऐसी पहली जगह है मणिपुर जहाँ पर बीएसएफ को भी डर लगता है।
तो यहाँ पर आप समझिए कि वहाँ जब मैं गया अंदर तो उनके पास वायरलेस थे, उनके पास डबल बैरल बंदूकें थी, गुलेलें थी उनके पास। वो गुलेल जो होता है ना, स्लिंग शॉट जिसको बोलते हैं, तो वो भी लोगों ने ले रखा कि सर मैं इसी से मारूंगा।
हम्म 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 हम्म,
मैंने कहा यार तुम लोग तो एकदम और ये मजाक नहीं। और जब मैं वहाँ पे बीएसएफ वाले एक आर्मी पर्सनल से बात कर रहा था, बीएसएफ वाले के थे सिक्योरिटी पर्सनल, तो उनसे बात कर रहा तो वो भी कुछ बोल बोले सर इधर सिचुएशन बहुत ख़राब है और बस इतना समझ लो। तो उन्होंने कुछ बताया नहीं, ऑब्वियसली उनको नहीं बता सकते हैं। फिर आगे हम गए तो जैसे आप समझिए कि जो हमारी स्कूटी थी हमने उसको पहले अच्छे से उसका कवर किया हेडलाइट, क्योंकि अगेन वहाँ पे स्नाइपर है, वहाँ से हमें टारगेट किया जा सकता था। तो हम किसी तरह से, और वो बैटरी वाली स्कूटी थी तो बहुत आवाज़ नहीं आ रही थी उसमें, तो वो एक अच्छी चीज़ थी। तो हम किसी तरह से धीरे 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 और देखते हुए, क्योंकि रात इतनी ज़्यादा रात थी, अब यही यही वाली रात होती है, बारिश वाली पिछले साल अगस्त का महीना, तो उधर से जाते जाते बस ये लग रहा था कहीं हम खड्डे में न गिर जाएं यार, कहीं ना कुछ कहीं भी, मतलब आप समझिए कहीं से निकल रहे हैं पीछे से कोई आवाज़ आती है कि अपना मणिपुरी में वो लोग बात करते थे कि अच्छा हाँ, जो मुझे जिस जो मेरे साथ बंदा था वो मुझे बता रहा था कि अच्छा ये है, और मुझे बहुत ये लग रहा था कि यार कहीं भी, क्योंकि हमने कुछ ये पहना नहीं था, आ, कुछ भी नहीं था हमारे पास, कोई भी हाँ ये नहीं था कि आ, वेस्ट नहीं था हमारे पास।
प्रोटेक्शन।
तो गए वहाँ पर, आ, सारी बातें की, और आप समझिए कि कोई भी एक बंदा ऐसा नहीं था जो पैशनेट ना हो इस चीज़ को लेकर के। ये पैशन देख करके मुझे बहुत डर लगा कि यार ये इस तरह का सरकार के ऊपर से भरोसा है ही नहीं उनको, सरकार को कुछ मान ही नहीं रहे हो। और यही नहीं, कुकीज़ भी, उनका भी अपना रात में मैं वहाँ पे गया था जहाँ पर वो लोग ये करते हैं पूरा गाना वाना बजा करके बढ़िया, उनके पास तो और भी वेपन्स थे। अब मैतेईस का ये कहना है कि कुकी के पास बेहतर हथियार हैं। उसकी वजह ये है कि जो मोरे टाउन है वो, वो उसके जस्ट बाद म्यांमार है, म्यांमार से हथियारों की और ड्रग्स की स्मगलिंग होती है। ठीक है, म्यांमार में क्या चल रहा है?
ओ।
म्यांमार में आ, आपको पता ही मिलिट्री कू हुआ था अभी कुछ टाइम पहले, आंग सान सूची को हटा दिया गया है, तो वहाँ पर भी पूरा एकदम बवाल मचा हुआ है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो वहाँ के जो लड़ाके हैं जिनको जोमी बोलते हैं, तो जोमीज़ के पास बहुत बेहतर हथियार हैं, वो लेकर के आते हैं वहाँ से हथियार। ये मैतेईस का कहना है, और कुछ रिपोर्ट्स में भी दिखा था कि हथियार की स्मगलिंग हो रही है म्यांमार से इंडिया में, मिजोरम के थ्रू, इधर के थ्रू। तो मिजोरम और अब जो मैतेई हैं उनके पास एक्सेस नहीं है, वैली का ही है, लेकिन जो उनके पास उनके पहाड़ों का एक्सेस है तो मिजोरम का भी है और मोरे का से भी इनके पास में।
उनके उधर का भी है।
तो ये कहा, और ये है भी सही बात, सही बात भी है कि as compare to Meiteis sling shot से लड़ रहे हैं, उनके पास दे हैड बेटर वेपन्स, ये मैंने अपनी आंखों से देखा है।
अच्छा।
और हाँ, और इनके पास मैतेज जो हैं वो सारा इन्होंने बीएसएफ का लूट रखा है सामान। तो वहाँ से आने के बाद सच में मतलब मैंने कहा कि यार ये ठीक है। और आप समझिए कि जिस दिन मैं वहाँ से आके बस लेटा ही था अपने होटल रूम में एंड बहुत धमाके, गोलियों की आवाज़ें सुनने लगे। फिर मैंने अपने कॉल किया, मैंने कहा यार चल रहा मुझे देखना है। तो <laughs> बोला कि सर वहाँ आपके पास में ये सब है नहीं वेस्ट वगैरह, आप फिर कैसे करेंगे?
<laughs>
तो एक किस तरह से हम लोगों ने जुगाड़ किया मैं नहीं बताना चाहूँगा। <laughs> तो हम लोग किस तरह से जुगाड़ हुआ, फिर हम लोग गए और फिर वहाँ जो बीएसएफ के जवान थे उन लोगों ने हमें बोले चलो ठीक है हम उधर बात करके देखते हैं सर कि रात में, क्योंकि रात में दो ढाई बज रहे थे वो, और हम लोग जाने की कोशिश किए लेकिन फिर उधर से बोल दिया कुकी एरिया से ये हुआ कि आप दिन में आ सकते हैं, अभी नहीं आ सकते हैं आप, क्योंकि प्रॉब्लम ये होती है कई बार कम्युनिकेशन भी नहीं होता है। कई बार क्या होता है कि उनके आपस में भी कम्युनिकेशन मिसकम्युनिकेशन की वजह से हम हमें गोली मार दी। <laughs> तो फिर मतलब मैं तो था, मैंने कहा यार अगर आप थोड़ा सा ये दे दोगे तो सब हो जाएगा। एंड दे वर वेरी ये कि ठीक है सर आप जाके देखो उधर, बट फिर हिम्मत हुई नहीं uh, उन लोगों की हमें अलाउ करने की, यार कहीं कुछ हो गया तो फिर पूरा दिक्कत आ जाएगी। तो दोनों ही ग्रुप्स हमसे बहुत फ्रेंडली थे, लेकिन आपस में मतलब वो अलग लेवल का पैशन दिखा एक दूसरे को मारने के लिए।
हम्म। कट्टर दुश्मन।
ये है सिचुएशन वहाँ पे। और बाकी पॉपी प्लांटेशन की हमने बात की है कि किस तरह से पॉपी प्लांटेशन जो है वो बहुत बड़ा इशू है। आई थिंक अगर उसको रिजॉल्व करती है गवर्नमेंट, उस पर एक्शन लेती है, तो बहुत सारी चीज़ें हल हो सकती हैं।
Thank you, thank you so much.
Thank you so much for having me, बहुत अच्छी बातचीत हुई।
<laughs> तो अगर ये आपको podcast, इतना इंसाइटफुल podcast मणिपुर के जो ऊपर हमने बात करी, इतना तो मुझे कुछ पता भी नहीं था। मैं तो मतलब वही है ना, न्यूज़ में पढ़ लेते हैं आप, बस इतना हो रहा है तो पता है, लेकिन आप तो ग्राउंड रिपोर्टिंग करी और जो आपने बताया ये हाल जो है, तो अगर ये podcast आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, तो उससे थोड़ी सी हमें काम करने की और जिज्ञासा हो जाती है। <laughs> तो जय हिंद, जय भारत।